जय हिंद दोस्तों। अब जो है November 2022 VISION IAS के करंट अफेयर का जो मंथली मैगजीन डिस्कशन कर रहे थे, उसमें अगला टॉपिक हमारा आ गया है सिक्योरिटी से संबंधित। तो इसमें पहला जो टॉपिक है digital personal data protection bill 2022। अभी क्या हुआ है कि ministry of electronics and information technology MeitY, उन्होंने एक ड्राफ्ट रिलीज किया है पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन से संबंधित, जिसका नाम है digital personal data protection bill 2022। ये है पब्लिक कंसल्टेशन के लिए रिलीज किया है। पब्लिक कंसल्टेशन का मतलब जो है कोई भी जो अगर बिल कोई पास करना है पार्लियामेंट में तो सबसे पहले बिल को ड्राफ्ट किया जाता है। ड्राफ्ट करने के बाद उसको पब्लिक कंसल्टेशन के लिए भेजा जाता है। पब्लिक से सजेशन मांगा जाता है कि इसमें क्या इंप्रूवमेंट किया जाए, क्या अमेंडमेंट किया जाए, और उस कंसल्टेशन के बाद से जो भी मॉडिफिकेशन वगैरह होता है, अमेंडमेंट होता है, उसको ऐड करके फिर से पार्लियामेंट में जो है रीडिंग, फिर पास होने की जो प्रक्रियाएँ होती हैं वो होती हैं। तो अभी जो है ये जो ड्राफ्ट बिल है उसको पब्लिक कंसल्टेशन के लिए रखा गया है। तो पहले डाटा होता क्या है, पर्सनल डाटा अगर प्रोटेक्शन के लिए कोई बिल आया तो पर्सनल डाटा होता क्या है। तो पर्सनल डाटा वो डाटा है जिसके थ्रू ये पता चलता है कि व्यक्ति विशेष के बारे में पता चलता है, किसी व्यक्ति विशेष की आइडेंटिटी पता चलता है कि वो किस क्षेत्र से बिलोंग करता है, वो है कौन। जैसे मेरा नाम, सेक्स, मैं किस जेंडर का हूँ, मेरा एज क्या है, किस लोकेशन पे मैं रहता हूँ, और भी मेरी जो गतिविधियाँ हैं बैंकिंग से संबंधित, चाहे पर्सनल ट्रांजैक्शन से संबंधित, टूर एंड ट्रेवल से संबंधित, जो भी डाटा है मेरा, जिससे मेरी आइडेंटिटी, मेरा लोकेशन, मेरा मूवमेंट पता चलता है, वो होता है पर्सनल डाटा। और जो बिल पास किया गया था, bill will establish comprehensive legal framework governing digital personal data protection in India. और ये जो डाटा का मिसयूज ना हो कि मैं अगर कहीं जा रहा हूँ, चाहे मैं कोई बैंकिंग ट्रांजेक्शन कर रहा हूँ, चाहे मैं और भी कोई शॉपिंग कर रहा हूँ, तो उससे संबंधित जो डाटा कलेक्ट हो रहा है उसका मिसयूज ना हो पब्लिक पर्पज़ के लिए, पब्लिक पर्पज़ के अलावा, तो उसको प्रोटेक्शन के लिए जो है ये बिल ड्राफ्ट तैयार किया गया। The bill seeks to provide for the processing of digital personal data in a manner that recognize both rights of the individual to protect their personal data and need to process it for the lawful purpose. तो दो पर्पज है, एक तो पर्सनल जो डाटा है व्यक्ति का, उसको जो है इंडिविजुअल का राइट्स जो है उसको प्रोटेक्ट करना है कि उसके डाटा का मिसयूज ना हो। दूसरा चीज़, डाटा का कलेक्ट करना इसलिए भी जरूरी है कि जो है कुछ लाफुल पर्पज़ के लिए अगर इसका रिक्वायरमेंट हुआ तो उसके लिए इसको प्रोसेस किया जा सके। तो इंडिविजुअल के राइट्स को प्रोटेक्ट करना है पहला काम है इसका, और दूसरा काम है कि उसके डाटा को प्रोसेस करना है अगर रिक्वायर्ड हुआ गवर्नमेंट को। जैसे आपका डाटा का अगर कलेक्शन है गवर्नमेंट के पास, तो हो सकता है कि जो गवर्नमेंट की बहुत सारी स्कीमें चलती हैं जो जिसका बेनिफिट आपको मिल सकता है और गवर्नमेंट के पास वो डाटा है, तो हो सकता है आप उसके बेनिफिशियरी हो सकते हैं, और नहीं तो आप उस स्कीम से एक्सक्लूड हो जाएंगे, आप उसके एलिजिबिलिटी होने के बाद भी आप उससे एक्सक्लूड हो जाएंगे। साथ ही साथ कुछ लीगल क्राइम वगैरह को इन्वेस्टिगेशन में भी इस डाटा का यूज किया जा सकता है।
तो भारत में ऐसा नहीं है कि ये पहली बार जो है डाटा प्रोटेक्शन बिल जो है पास हो रहा है, चाहे ड्राफ्ट तैयार किया गया है, कंसल्टेशन के लिए भेजा गया है। इसकी प्रक्रिया जो है सर्वप्रथम 2018 में चालू की गई थी। जो first draft that is personal data protection bill 2018 जो है ड्राफ्ट तैयार किया गया था किसके, जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी के सिफारिश के बाद से। ये जो है जस्टिस श्री कृष्णा कमेटी जो है वो गठित की गई थी कि पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल के लिए आप जो है अपनी सिफारिश दीजिए, तो उनके सिफारिश के बाद से ये जो है बिल तैयार किया गया था। फिर बाद में क्या हुआ, 2019 में the government made made revision to the draft and introduce it as a personal data protection bill 2019। बाद में जो है इस डाटा में कुछ 2018 वाले जो बिल में कुछ इंप्रूवमेंट करके, कुछ कुछ अमेंडमेंट करके दोबारा जो है 2019 के रूप में इसका डाटा इस बिल को पेश किया गया। And was referred to the joint committee of the both houses of the parliament. और इसे जो है जॉइंट कमेटी दोनों सदन जो लोकसभा है और राज्यसभा है वो दोनों के पास इसको जो है जॉइंट कमेटी को रिफर किया गया था। बाद में जो है 2021 में इस joint committee submitted its report and accompanied by a new draft bill data named 2021। और उस जो जॉइंट 2019 की जो जॉइंट कमेटी थी उसकी सिफारिश आ जाने के बाद से इस बिल को मॉडिफाई करके डाटा प्रोटेक्शन बिल 2021 के रूप में इंट्रोड्यूस किया गया। बाद में इसमें इतने सारे जो है इस मतलब जो है अमेंडमेंट्स किए गए, इतने ज़्यादा सुझाव आए कि इसको जो है आप ये चेंजेस कीजिए, उस चेंजेस कीजिए, तो अंत में सरकार ने जो है अगस्त 2022 में इस पूरे ड्राफ्ट जो बिल को ही पूरा कैंसिल कर दिया, विड्रॉ कर लिया। विड्रॉ करने के बाद दोबारा से जो है एक फ्रेश जो है ड्राफ्ट बिल तैयार किया है और उसकी चर्चा हम इस आर्टिकल्स के माध्यम से कर रहे हैं। तो जो नया बिल है उसमें क्या-क्या चीज़ें हैं, feature of the draft bill, तो notice and consent, it contemplate seeking prior consent of the data principal. अब ये देखिए डाटा प्रिंसिपल आ गया। अब ये क्या वर्ड है, data principal which should disclose description of the personal data sought and purpose of processing it. मतलब जो डाटा प्रिंसिपल है वो अपने डाटा को डिस्क्लोज करेगा जब जरूरत पड़ेगी तब, for the purpose of processing it. इसलिए जो है अब इस पूरे इस मतलब डिस्कशन को आगे बढ़ाएं इसके पहले हमको जो की टर्म्स हैं इसमें उसको हम समझ लेते हैं। की डेफिनेशन जो है, अब डाटा प्रिंसिपल क्या है, तो ये डाटा प्रिंसिपल जो है वो एक इंडिविजुअल है जिसका जिसका डाटा इकट्ठा किया जा रहा है। अगर मैं खुद, अगर मेरा कोई डाटा इकट्ठा कर रहा है, पूछ रहा है कि आपका नाम क्या है, एज क्या है, किस जेंडर से बिलोंग करते हैं, किस क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, तो ये जो मेरा पर्सनल डाटा जो इकट्ठा कर रहा है, तो मैं जो इंडिविजुअल हो गया वो डाटा प्रिंसिपल हो गया। और डाटा फिड्यूसरी क्या है कि वो एंटिटी, कोई एक संस्था, ये वो हो सकती है एक व्यक्ति भी हो सकता है, कंपनी भी हो सकती है, फर्म्स भी हो सकता है, स्टेट भी हो सकता है, which decide purpose and means of the processing of individuals personal data. अब उदाहरण के तौर पर entity in the sense company firm, मतलब जैसे हो सकता है कि अमेजन भी है वो डाटा डाटा फिड्यूसरी है, फ्लिपकार्ट ये भी डाटा फिड्यूसरी है, ओला हो गया, और even up to state government, central government, ये जो भी हमारे डाटा से को इकट्ठा कर रहे हैं किसी एक पर्पज़ के लिए। जैसे स्टेट गवर्नमेंट जो है डाटा इकट्ठा कर रही है सब्सिडी स्कीम वगैरह देने के लिए, अमेजन हमारा डाटा इकट्ठा करता है कि हमको किस तरीके का जो है चॉइस चाहिए शॉपिंग के लिए, तो वो हमको मतलब जो वाइडर चॉइस प्रदान करने के लिए अमेजन जो है हमारा डाटा इकट्ठा कर सकता है। तो ये जो हो गया डाटा फिड्यूसरी हो गया। कंसेंट मैनेजर क्या है कि बीच का एक मीडिएटर है ये। The consent manager shall be registered entity, ये रजिस्टर्ड एंटिटी होता है that is accountable to the data principal and act on the behalf of data principal. मतलब जैसे अगर डाटा प्रिंसिपल मैं हूँ, मेरा डाटा इकट्ठा किया जा रहा है, तो डाटा इकट्ठा करने के लिए मेरे को एक कंसेंट कोई लेगा, मेरे से एक सहमति कोई लेगा, तो वो जो है, और वो सहमति लेने के बाद जो है मेरा डाटा के ट्रांसफ़र को कहाँ करेगा, डाटा फिड्यूसरी के पास। तो ये जो है कंसेंट मैनेजर एक तरीके के बीच का पार्ट है डाटा फिड्यूसरी और डाटा प्रिंसिपल के बीच में। और ये अकाउंटेबल किसके लिए, किसको है, मतलब किसके प्रति इसकी जवाबदारी है, डाटा प्रिंसिपल के प्रति जवाबदारी है। अब इसमें चौथा टर्म्स है पर्सनल डाटा। तो पर्सनल डाटा जैसे मैंने डाटा का ही डेफिनेशन बताया था, data about an individual who is identifiable by और in relation to the such data, मतलब किस कोई एक ऐसा डाटा जिसके चलते एक इंडिविजुअल की आइडेंटिटी का हम पता कर सकते हैं, तो वो उसका हुआ पर्सनल डाटा। चाइल्ड क्या है, any individual who is less than eighteen years, मतलब अठारह साल से कम एज का कोई व्यक्ति है तो वो क्या है, चाइल्ड है। डाटा, अब डाटा क्या है, representation of the information, facts, concepts, opinion and instruction in the manner suitable for the communication, interpretation and और प्रोसेसिंग बाय ह्यूमंस और ऑटोमेटेड मीन्स। मतलब जो है कोई भी इंफॉर्मेशन, फैक्ट्स, कंसेप्ट, ओपिनियन आपके बारे में जो भी जो है, मतलब जो सूटेबल हो कम्युनिकेशन के, के लिए, इंटरप्रिटेशन के लिए और प्रोसेसिंग के लिए किसी व्यक्ति या मशीन के द्वारा आपके बारे में जो भी है ओपिनियन वगैरह, तो वो हुआ डाटा। पर्सन क्या है, इंक्लूड्स इंडिविजुअल भी हो सकता है और हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली भी है, कंपनी है, फर्म है, मतलब डाटा, डाटा तो है किसी का पर्सनल, किसी व्यक्ति का ही होगा, तो वो व्यक्ति कौन हो सकता है, एक इंडिविजुअल हो सकता है, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली हो सकती है, कंपनी, फर्म्स, एसोसिएशन, ये ये व्यक्ति, ये जो भी चीज़ें हैं वो एक एज ए व्यक्ति भी मतलब जो है एज ए पर्सन जो इनको डील किया जा सकता है, whether incorporated और not, state and every artificial jurist person. अब जो है ये हमारा जो है की कंसेप्ट जो है डेफिनेशन वगैरह से क्लियर हो गया। अब आगे जो है हम डिस्कशन करते जाएंगे तो हमको समझ में आएगा कि ये जो है फीचर क्या है, कंसर्न क्या है, वे फॉरवर्ड क्या है। तो data protection, data principal may give, manage, review और withdraw her consent to the data fiduciary through a consent manager. ये जैसे मैंने बताया कि कंसेंट मैनेजर जो है बीच के मीडिएटर है, जो डाटा को मतलब डाटा प्रिंसिपल से कंसेंट लेके, सहमति लेके डाटा फिड्यूसरी देता है। तो जो डाटा प्रिंसिपल एक इंडिविजुअल व्यक्ति है वो चाहे तो अपना डाटा दे सकता है, मैनेज कर सकता है, रिव्यू भी कर सकता है, बाद में डाटा अपना देने के बाद विड्रॉ भी कर सकता है अपनी सहमति को, तो अपनी उसके डाटा को डिलीट कर दिया जाएगा। ये कि ये हुआ फीचर इस ड्राफ्ट बिल का। तो obligation of the data fiduciary, और डाटा फिड्यूसरी जो डाटा इकट्ठा करती है उसकी क्या जिम्मेदारी है, to ensure that personal data is processed, stored and erased in a safe and proper manner, will impose some responsibility like, मतलब जो है जो डाटा फिड्यूसरी जो डाटा इकट्ठा करेगी वो उसको प्रोसेस करेगी, स्टोर करेगी, और समय जब उसका बीत जाएगा, जब उसका ज़रूरत खत्म हो जाएगा तो उसको डिलीट भी कर देगी, इरेज भी कर देगी in a safe and proper manner, ताकि उसका मिसयूज ना हो पाए। उसकी जिम्मेदारी क्या है, if there is a breach data fiduciary must inform the board and the data principal. अगर किसी कारण से जो है ये अगर जिम्मेदारी उसकी जो है टूट जाती है, ब्रीच हो जाती है, मतलब अगर उसको पूरा नहीं कर पाता है तो तुरंत डाटा फिड्यूसरी जो है इन्फॉर्म करेगा बोर्ड को और साथ ही data data principal. Data principal मतलब जिसका जो है डाटा ब्रीच हुआ है उसको इन्फॉर्म करेगा और साथ ही साथ जो है बोर्ड को भी इसके बारे में जानकारी देगा। The deletion of personal data once purpose for collection is no longer serve और retention is no longer necessary. मतलब डाटा आप इकट्ठा कर लिए और उसका फिर आगे इन फ्यूचर की जरूरत नहीं पड़ रहा है तो आप उसको बहुत दिनों तक अपने सर्वर पे नहीं रख सकते हैं, उसको आपको डिलीट करना ही पड़ेगा। Every data fiduciary must appointed data protection officer. और जितने भी फिड्यूसरी हैं, चाहे वो स्टेट हुआ, चाहे कोई एक लीगल कंपनी हुई, चाहे अमेजन इंडिविजुअल अमेजन हुआ, फ्लिपकार्ट हुआ, चाहे एक इंडिविजुअल हुआ, वो क्या है, एक डाटा प्रोटेक्शन ऑफिसर जो है अपॉइंट करेंगे to address data principals query and concern. एक डाटा प्रोटेक्शन ऑफिसर इनको अपॉइंट करना पड़ेगा जो कि एक इंडिविजुअल व्यक्ति की क्यूरीज, जो जिसका डाटा प्रिंसिपल जिसको बोलेंगे हम यहाँ टेक्निकल टर्म्स में, उसकी क्यूरीज और उसके कंसर्न को जो है एड्रेस करेंगे, उसके प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने की कोशिश करेंगे। एडिशनल ऑब्लिगेशन इसमें दिया हुआ है कि while processing a personal data of children which includes seeking consent from parents and guardian. अगर 18 साल से कम व्यक्ति के आपके के पर्सनल डाटा को प्रोसेस करते भी है अगर कोई डाटा फिड्यूसरी, तो उसके पहले कंसेंट लेना पड़ेगा किसका, उसके पेरेंट्स का, चाहे जो लीगल गार्जियन होंगे उनका। अब सिग्निफिकेंट डाटा फिड्यूसरी, अब सिग्निफिकेंट डाटा फिड्यूसरी कौन है? Central government can identify a data fiduciary as a significant data fiduciary. Data fiduciary तो बहुत है, लेकिन जो सिग्निफिकेंट जो जो इंपॉर्टेंट डाटा फिड्यूसरी होगा इसकी आइडेंटिटी केंद्र सरकार को करना है। If it handles high volume of sensitive personal data, involves risk of harms to data principal and impact on sovereignty and integrity of India, security of state public order. अगर कोई ऐसा डाटा जिसके चलते भारत की सोवरेंटी, इंटीग्रिटी और सिक्योरिटी चाहे पब्लिक ऑर्डर से संबंधित अगर है और उससे रिस्क रिस्क एसोसिएटेड है, रिस्क से जुड़ा हुआ है, तो ऐसे डाटास का जो फिड्यूसरी होगा तो उसकी आइडेंटिटी सेंट्रल गवर्नमेंट को करना है और उसको सिग्निफिकेंट डाटा फिड्यूसरी की कैटेगरी में रखना होगा, जो कि हाई वॉल्यूम सेंसिटिव डाटा इकट्ठा करती होंगी। They must appoint independent data auditor. और ऐसे जो जो सिग्निफिकेंट डाटा फिड्यूसरी जो होगा वो इंडिपेंडेंट डाटा ऑडिटर को अपॉइंट करेगा to ensure compliance with the proposed bill and conduct data protection impact assessment and periodic audit to ensure compliance. मतलब जो है जो भी डाटा प्रोटेक्शन से संबंधित उसका इम्पैक्ट होगा, असेसमेंट होगा, उसका पीरियडिक ऑडिट होना पड़ेगा, ताकि जो है ये जो डाटा प्रोटेक्शन बिल में जो भी प्रावधान है उसका कंप्लायंस हो रहा है कि नहीं, वो इंडिपेंडेंट डाटा ऑडिटर जो है करेगा। इसके लिए इसको अपॉइंटमेंट करना जरूरी है। Duty and rights of the principal. अब इंडिविजुअल जिसका डाटा है उसका क्या जिम्मेदारी है? The bill stipulate duties of the data principal to the extent that it is not registered as a false grievance complaint, not providing false and misleading information and suppressing information information. मतलब डाटा प्रिंसिपल जो है वो पहला चीज़ तो फॉल्स केस नहीं करेगा, फॉल्स ग्रीवांस अपना रेज नहीं करेगा। दूसरा फॉल्स जो है अपना डाटा चाहे मिसलीडिंग मिसलीडिंग डाटा जो है वो भी नहीं देगा, और साथ ही साथ किसी किसी डाटा को वो अननेसेसरी अगर रिक्वायर्ड है तो उसको सप्रेस नहीं करेगा, छुपाएगा नहीं। The rights of data principal includes Rights to information, rights to correction और इरेज और इन ग्रीवांस रिड्रेसल, उसको कुछ अधिकार दिए। अब इतना जो है अगर कंस्ट्रेंट है उसके ऊपर, मतलब उसके ऊपर अगर इतनी जिम्मेदारी दी गई है तो कुछ प्रावधान उसके फेवर में दिए गए हैं कि उसको अपना राइट टू इन्फॉर्मेशन का अधिकार है अपने डाटा के बारे में कि क्या मिसयूज हुआ नहीं हुआ, क्या डाटा कलेक्शन किया गया, पहला चीज़। साथ ही साथ अपने डाटा को वो करेक्ट कर सकता है, इरेज भी कर सकता है, साथ ही साथ अगर कुछ दिक्कत हुई, ग्रीवांस भी हुआ तो उसको रिड्रेसल के लिए भी वो अपील कर सकता है। Establishment of the data protection board. अब डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड का एस्टेब्लिश, जो वही बोर्ड जिस पे कंप्लेन करना है आपको, डाटा फिड्यूसरी वगैरह को अगर डाटा ब्रीच होता है तो डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड को कंप्लेन करना है। तो it also provide for the setting up a data protection board while which will oversees complaints by the data fiduciary and data principal. मतलब अगर डाटा प्रिंसिपल को कुछ ऑब्जेक्शन होता है उसके डाटा को लेकर के, साथ ही साथ अगर डाटा फिड्यूसरी जो है किसी कारण से जो है डाटा प्रोसेसिंग में इंडिविजुअल की प्राइवेसी को ब्रीच कर जाती है, तो ये दोनों जा कर के डाटा बोर्ड के पास, डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड के पास अपने जो है कंप्लेंट चाहे ग्रीवांस को एड, ए, मतलब फाइल, केस फाइल कर सकते हैं। Penalties impose by the board. अब ये जो है सज़ा देने का प्रावधान चाहे पेनल्टी देने का प्रावधान जो है वो डाटा बोर्ड के पास है, डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड के पास है। Bill propose six type of penalty which extend to maximum penalty of 500 crore. मतलब सिक्स तरीके की पेनल्टी है जिसमें सबसे मैक्सिमम पेनल्टी है 500 करोड़ तक की पेनल्टी है अगर ये जो है डाटा प्रोटेक्शन में कुछ भी ब्रीच होता है किसी भी फिड्यूसरी के द्वारा। This is substantially more than maximum penalty stipulated in the personal data protection bill. मतलब ये जो है अपने आप में सबसे मैक्सिमम जो है पेनल्टी जो पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन में दिया गया है। Transfer of data outside India. अब ये एक सबसे बड़ा कंसर्न था कि जो इंडिया का डाटा है वो इंडिया से बाहर जाए ना जाए या स्टोर करा जाए या ना करा जाए, तो ये जो है इसको जो है it is suggested that it will notify a list of countries to whom a data fiduciary may transfer personal data in accordance with such terms and condition as may be specified. मतलब जो है इस बिल में ये प्रावधान किया गया है कि गवर्नमेंट जो है बीच बीच में नोटिफाई करेगी कि किन देशों में हमारा जो है डाटा, डाटा प्रिंसिपल का जो है डाटा, डाटा फिड्यूसरी ट्रांसफ़र कर सकती है, स्टोर कर सकती है, और किस टर्म्स एंड कंडीशन के अकॉर्डिंग जो है इसको वहाँ पे स्टोर करना है किसी अदर कंट्री में, इसका जो है डिसीजन समय समय पर जो है इसका नोटिस जारी करके गवर्नमेंट चाहे जो डाटा बोर्ड है वो देगा। अगला पॉइंट है इसमें कंसर्न जो है इस बिल से जो एसोसिएटेड कंसर्न है उसके बारे में, लेकिन उसके पहले हम ये देख लेते हैं कि ये बिल का जो है एप्लीकेशन क्या है। The application of the bill, the processing of digital personal data within territory of India. मतलब जो है पर्सनल डाटा का जो प्रोसेस, प्रोसेस होगा, प्रोसेसिंग होगा, वो जो है विद इन इंडिया के टेरिटोरी में होगा, इंडिया से बाहर उसकी प्रोसेसिंग नहीं करनी। पहला चीज़, processing of digital personal data outside territory of India if such processing is in connection with any Connection with any profiling or activity of offering goods and service to data principal within territory of India. अगर डाटा का प्रोसेस अगर बाहर होता भी है, बाहर जाता भी है, बाहर इंडिया के टेरिटोरी से बाहर, तो उसका एक्चुअल पर्पज़ ये होगा कि इंडिया में रहने वाला उस डाटा प्रिंसिपल को गुड्स और सर्विस देने में, ऑफर करने में जो है वो एक मतलब जो है उसके लिए बेनिफिट हो, डाटा प्रिंसिपल के लिए बेनिफिट हो। Profiling means processing of personal data to analyse और predict aspects of concern behaviour, attributes and interest of the data principal. अगर वही बात है कि अगर डाटा प्रिंसिपल के हित में है कि हाँ अगर ये इसका डाटा कुछ प्रोसीड होकर आउटसाइड कंट्री टेरिटोरी चला भी जाता है तो जो है आउटसाइड टेरिटोरी इस डाटा का प्रोसेसिंग किया जा सकता है। और ये condition shall not apply to non automated processing of personal data, जो ऑटोमेटेड मतलब जो है non automated processing of personal data हो, offline personal data, offline personal data को नहीं आपको प्रोसेस करना है outside of the country. Personal data process by an individual for any personal और डोमेस्टिक पर्पज, पर्सनल और डोमेस्टिक पर्पज के लिए यूज किया हुआ डाटा को आपको बाहर प्रोसेस नहीं करना है। Personal data about an individual that is contain in a record that has been in the existence for at least hundred year. Personal data about an individual that is contained in record that has been existence for at least hundred year. तो कोई हंड्रेड ईयर से पुराना कोई डाटा है, है पर्सनल डाटा है इंडिविजुअल का, चाहे उसके बैकग्राउंड का, तो उसको जो है आपको बाहर रिलीज नहीं करना है। तो ये जो हुआ एप्लीकेशन ऑफ the bill हुआ। अब जो है इसको देख लेते हैं कि इस डाटा का, डाटा प्रोटेक्शन बिल का सिग्निफिकेंस क्या है। सिग्निफिकेंस इन द सेंस इसको इसलिए दिया हुआ है कि दो से तीन बार और जो है इस बिल को ड्राफ्ट तैयार किया गया, दो हज़ार अठारह में तैयार किया गया, उन्नीस में पेश किया गया, दो हज़ार इक्कीस में तैयार किया गया और दो हज़ार बाईस में इसको कैंसिल कर दिया गया। तो नया डाटा प्रोटेक्शन जो बिल है उसका क्या सिग्निफिकेंस है? पहला ये सिग्निफिकेंस है तो कि अभी तक डाटा प्रोटेक्शन को लेकर के कोई अपने पास कानून नहीं था। ये अभी तक जो है गवर्न हो रहा था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल दो हज़ार ग्यारह के अंतर्गत, और ये जो है ये टोटल ये जो एक्ट था इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल दो हज़ार ग्यारह, ये टोटली जो है इनएडिक्वेट था, मतलब कमज़ोर था एक तरीके से, या पूरा तरीके से डाटा प्रोटेक्शन को कवर नहीं कर पा रहा था। इसमें जो है राइट टू प्राइवेसी, उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो राइट टू प्राइवेसी को जो है, जो डाटा प्रिंसिपल का जो राइट टू प्राइवेसी है उसको जो है स्टेचुटरी राइट दिया हुआ था, जो कि केस है, केस पुट्टास्वामी वाले केस में जो दो हज़ार सत्रह का पुट्टास्वामी केस था सुप्रीम कोर्ट में गया था, तो उस सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि राइट टू प्राइवेसी आपका फंडामेंटल राइट है। अब यहाँ पे क्या है, राइट टू प्राइवेसी को सुप्रीम कोर्ट बोलता है कि फंडामेंटल राइट है। अब फंडामेंटल राइट है प्राइवेसी आपका, तो इसको प्रोटेक्शन के लिए एक सेपरेट कानून होना चाहिए। ये नहीं कि किसी भी कानून में जैसे भी हो इंसर्ट करके उसे कुछ भी जो है कंक्लूजन निकाला जाए। तो इसको फुलफिल करने के लिए, इस एक तरीके से इस जजमेंट को फुलफिल करने के लिए पर्सनल डाटा प्रोटेक्शन बिल की ज़रूरत थी, जो कि इसके सेपरेट जो है इसको पेश करने की सरकार ने कोशिश की है। वही है जो स्टेचुटरी राइट है, जबकि मतलब जो है इस एक्ट के तहत, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी एक्ट के तहत, और जो कि एक फंडामेंटल राइट्स है कोर्ट के जजमेंट के हिसाब से।
It does not apply to processing of personal data by the by the government. अब इस इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल के हिसाब से जो है पर्सनल डाटा का अगर गवर्नमेंट प्रोसेस करता है तो गवर्नमेंट के ऊपर कुछ भी रूल्स रेगुलेशन नहीं होते थे, लेकिन जो नया बिल ड्राफ्ट किया गया है उसमें गवर्नमेंट की भी जिम्मेदारी दी गई है। पिछले में लिमिटेड अंडरस्टैंडिंग था कि किस तरीके का डाटा प्रोसेस करना है, डाटा होता क्या है, किस तरीके से प्रोटेक्शन चाहिए, लेकिन ये जो है ये वाइडर कवरेज करता है, ये सब चीज़ें इसमें दी गई हैं। दूसरा जो है ये जो डाटा प्रोटेक्शन बिल आया है वो कंडेंस लेजिस्लेशन है, मतलब इसके पहले जो है दो ड्राफ्ट जो तैयार करके पेश किया गया था सदन में, वो जो है बहुत ज़्यादा डेंस था, वॉल्यूमिनस था, लेकिन ये जो है कंपेरेटिवली अगर देखा जाए तो condense, concise and more reader friendly है, मतलब कुछ आसानी से समझे जाने वाले इसमें जो एडिटिव्स हैं ऐड किए गए हैं। इसके पहले वाला जो बिल था वो बहुत लेंदी था, समझ से परे था थोड़ा सा। ट्रांसपेरेंट रिजिम मतलब जो है पारदर्शिता भी इसमें लाई गई है। Introduced some transparency to the current system, कुछ करंट सिस्टम में जो है ट्रांसपेरेंसी लाने की कोशिश की, lawful, fair and transparent to the individual concern. साथ ही साथ इंडिविजुअल को एम्पावर भी किया गया है इस बिल के द्वारा। लिंग्विस्टिक जो डाइवर्सिटी है भारत की, अभी भारत के एट शेड्यूल में लगभग बाईस लैंग्वेज है, लगभग क्या बाईस लैंग्वेज हैं ही। अब बाईस लैंग्वेज में है तो इतनी डाइवर्सिटी है, अगर केवल इसको इंग्लिश में ही दे दिया जाए ड्राफ्ट बिल को, चाहे केवल हिंदी में ही दे दिया जाए, तो जो है इसके जो है मल्टीपल इंटरप्रिटेशन आते हैं। तो इस चीज़ का भी ख्याल रखते हुए जो है इसको ऐसा किया गया कि it made for enabling individual to access basic information, मतलब बेसिक इन्फॉर्मेशन अगर चाहिए आपको तो आपके एट शेड्यूल में जितने भी लैंग्वेज हैं उनमें आपको इनका जो है जानकारी आपको मिल सकती है। Intend to create a easier compliance regime, easier compliance regime जो है, रिजिम, रिजिम मतलब जो है क्षेत्र, चाहे स्टेट गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट जो भी हो, मतलब जो है इसका जो है कानून जो है कंप्लायंस ईजिली हो, ईजी वे में हो, इसके लिए भी इसमें प्रावधान किए गए हैं। डाटा का लोकलाइजेशन जो है it it is also touted as a pro business version as it does away with onerous data localization made mandatory impose by the दो हज़ार उन्नीस बिल। दो हज़ार उन्नीस बिल में क्या हुआ था, ये एक बहुत बड़ा इशू आया था कि आपका जो डाटा है वो विद इन इंडिया रहेगा, इंडिया के से बाहर प्रोसेस कर ही नहीं सकते आप। लेकिन इसमें क्या है, इस चीज़ को रिलैक्स कर दिया गया है। अब आपका डाटा जो है क्रॉस बॉर्डर भी जा सकता है, बशर्ते जो है टर्म्स कंडीशन जो मैंने बताया आपको कि उस टर्म्स कंडीशन को फुलफिल करती है अगर डाटा फिड्यूशरी, तो सरकार जो है डाटा प्रोसेसिंग के लिए आप परमिशन भी दे सकती है अगर वो डाटा प्रिंसिपल के फेवर में है। तो ये जो है थोड़ा सा जो है इसमें जो है रिलैक्सेशन दिया गया है। साथ ही साथ जो है मैंडेटरी जो है first time India legislative history her and she have been use to refer individuals irrespective of the gender, मतलब हर और सी का यूज़ किया गया ताकि जो है जेंडर एम्पावरमेंट टाइप का कुछ चीज़ इसमें दिखे। तो ये सब चीज़ें जो है इससे संबंधित जो है निकल के आई हैं। अब कंसर्न क्या है इस बिल से, उसको भी हम लोग डिस्कशन कर लेते हैं।
पहला कंसर्न इसमें है कि लैक्स टाइमलाइंस। अब टाइमलाइंस कोई भी चीज़ आप अगर देते हैं, कुछ प्रावधान करते हैं, तो उसका जो है कंप्लायंस करने के लिए कुछ टाइमलाइन होनी चाहिए कि आप विदिन इतने डेज में आपको पूरा कर लेना है। लेकिन इसमें कुछ भी टाइमलाइंस नहीं दिया है किस चीज़ को लेकर के। Lack of deadlines for the deleting personal data. अब बोल रहे हैं कि आपके डाटा जो इकट्ठा किया गया है डाटा फिड्यूशरी के द्वारा, उसको समय आने पर उसको अगर इसका यूज नहीं है कुछ तो उसको डिलीट कर देना है। लेकिन कब कितने दिनों में डिलीट करेगा वो, इसका कोई टाइमलाइन नहीं है कि चलिए ठीक है छः महीने तक आपको उसका कुछ यूज नहीं है तो आप उसको डिलीट कर सकते हैं, तो ये टाइमलाइन उसमें नहीं दिया गया है। Lack of timeline for the board to adjudicate on a complaint. अब कोई डाटा प्रिंसिपल जो है कंप्लेन करता है अगेंस्ट द डाटा फिड्यूशरी कि हमारा डाटा का ये इन्होंने ब्रीच किया है, लेकिन जो बोर्ड है उसको इस चीज़ को रिजॉल्व करना है, लेकिन कितने दिनों में ये भी टाइमलाइन नहीं दिया हुआ है, तो ये भी जो है ये इसका कंसर्न है। No deadlines for the data fiduciary to erase personal data once the intended purpose is served. वही है कि डाटा जो है आपको डिलीट करना है, लेकिन कब तक डिलीट करना है ये कोई प्रावधान नहीं है। Missed crucial rights for the data principal. अब डाटा प्रिंसिपल का कुछ क्रूशियल राइट्स है, वो राइट्स क्या है, दो, पहले right of the portability and right to be forgotten. Forgotten मतलब जो है आपका डाटा जो है, मान लें आप मैंने कोई डाटा दिया डाटा फिड्यूशरी को और दो महीने के बाद मुझे लगा कि ये डाटा का मैंने देख गलती कर दिया, अब इसको डिलीट कर दिया जाए और मेरा जो पुराना डाटा है उसको भी डिलीट कर दिया जाए, तो ये जो है ये राइट्स जो है अभी इसमें क्लियर कट जो है मेंशन नहीं है। और right of the data portability जो है ये भी जो है डाटा पोर्टेबिलिटी मतलब जो है allow the data principal to receive in structural format all the personal data they had provided to the data fiduciary. अब डाटा पोर्टेबिलिटी का मतलब अगर कोई डाटा प्रिंसिपल है उसने अपना डाटा दिया है तो वो डिमांड कर सकता है डाटा फिड्यूशरी से कि मैंने जो भी आपको डाटा दिया है वो स्ट्रक्चरल फॉर्मेट में मुझे आप वापस कर दो, तो इसका भी कोई प्रावधान नहीं है। और वही चीज़ें जो है फॉरगॉटन के साथ मतलब जो है आप राइट टू भूल गए, मतलब एक ये भी जो है इसका भी प्रावधान नहीं है। और wide definition, one of the major concern is the vast definition of क्या, पब्लिक इंटरेस्ट। अब पब्लिक इंटरेस्ट के नाम पे आप किसी का डाटा ले सकते हैं, ठीक है। अब पब्लिक इंटरेस्ट का ही डेफिनेशन नहीं है कि पब्लिक, अब तो हर चीज़ जो है आप डाटा का मिसयूज भी कर सकते हैं, पर्सनल गेन के लिए उसका मिसयूज करना, बेच देना, ये सब चीज़ें हो सकती हैं इस बात पर कि, कि ये पब्लिक इंटरेस्ट को सर्व करता है। अब पब्लिक इंटरेस्ट क्या है ये ये ही डेफिनेशन नहीं है, क्योंकि पब्लिक इंटरेस्ट जो है एक बहुत बड़ा टर्म्स है अपने आप में, इसका क्लियर कट डेफिनेशन नहीं है, तो ये एक तरीके से जो है wide gamut of the right होगा, एक तरीके से जुआ खेलने टाइप का होगा, पर्सनल डाटा का मिसयूज हो सकता है। Also the union government has the power to specify a fair and reasonable purpose for which it can process personal data without consent. अब जो है फेयर एंड रीजनेबलनेस के नाम पे विदाउट मतलब जो है डाटा प्रिंसिपल के कंसेंट के सहमति के भी उसके डाटा का प्रोसेसिंग सेंट्रल गवर्नमेंट कर सकती है। अब इतना वाइडर डेफिनेशन, अनएम्बिग मतलब एम्बिगुअस मतलब कंफ्यूजिंग डेफिनेशन के चलते जो है इंडिविजुअल डाटा का जो है डाटा का जो है प्रोटेक्शन जो है वो कहीं ना कहीं ब्रीच कर सकती है अगर इंटरेस्ट हो गवर्नमेंट का चाहे फिड्यूशरी का, अगर क्लियर कट उसमें प्रावधान नहीं होता है तो।
और इसमें कंसर्न ये है कि जो बोर्ड है, जो डाटा प्रोटेक्शन बोर्ड है, उसका कंपोजिशन क्या होगा, उसमें कितने लोग होंगे, इसका भी कोई स्पेसिफिकेशन नहीं है। Which has been raised about the reduced independence of the proposed board. अब जो है बोर्ड में कितने मेंबर होंगे इसकी भी कोई जानकारी नहीं है। इसके चलते इसकी इंडिपेंडेंस को भी, और उसकी नियुक्ति कैसे होगी, सबसे बड़ी बात कि वो कितने लोग होंगे, क्या स्ट्रेंथ होगी, उसकी नियुक्ति कौन करेगा, किस वे में होगा, तो इस तरीके से जो है क्लियर कट नहीं होने की वजह से ये जो है इसकी इंडिपेंडेंसी को है वो जो है ग्रेटली रिड्यूस करता है। लिमिटिंग पेनाल्टी, अब इसमें क्या है कि आप डाटा फिड्यूशरी गवर्नमेंट भी है और प्राइवेट सेक्टर भी है। प्राइवेट सेक्टर के लिए कुछ आप पेनाल्टीज का जो है प्रावधान करते हैं, लेकिन जो है अगर गवर्नमेंट ही किसी डाटा का मिसयूज करती है तो उसका कोई प्रावधान नहीं है पेनाल्टी का, चाहे उसके ऊपर क्या पेनाल्टी इम्पोज करना है, क्या सैंक्शन करना है, पहला चीज़ तो ये है लिमिटिंग पेनाल्टी से पहला। और दूसरा जो है एक सिग्निफिकेंट जो डाटा फिड्यूशरी जो बोला जा रहा है, उस सिग्निफिकेंट का जो है का डेफिनेशन ही सब्जेक्टिव है। अब सिग्निफिकेंट कौन है ये गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंड करता है। अब मेरे को अगर सिग्निफिकेंट बना दिए, किसी, किसी दूसरी कंपनी जो कि डाटा का सही प्रोसेसिंग कर सकती है, चाहे उससे कुछ फ़ायदा हो सकता है, उसको जो है सिग्निफिकेंट नहीं बनाएगी और उसको जो है स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट के कैटेगरी में डाल देगी। तो ये सब चीज़ें भी जो है इसमें क्लियर कट नहीं है। और वाइड सेट ऑफ एक्सेप्शंस, इसमें एक्सेप्शन भी बहुत सारे दिए गए हैं, वो क्या है देखते हैं। It allows the central government to exempt any data fiduciary from the provision of the draft bill. अब वही जो सब्जेक्टिविटी वाली बात है कि किसी भी डाटा फिड्यूशरी को गवर्नमेंट जो है इस पूरे के पूरे डाटा प्रोटेक्शन बिल से ही एक्सक्लूड कर सकती है, मतलब उसको निकाल सकती है, ताकि ये प्रावधान उसके ऊपर लगे ना और वो डाटा इकट्ठा करके उसका अपने पर्सनल यूज के लिए भी कर सकती है। Also the government can have an exemption from the most data protection obligation if the processing is undertaken in the interest of prevention, detection, investigation of the any offence और any other contravention of any law. अब किसी भारत के कानून के अगेंस्ट में इन्वेस्टिगेशन करना है, डिटेक्शन करना है, प्रिवेंशन करना है, अगर वो कोई लॉ ब्रीच हुआ, कोई कानून टूट गया, तो उसके इन्वेस्टिगेशन में अगर डाटा का यूटिलाइजेशन सेंट्रल गवर्नमेंट करती है तो भी जो है इस डाटा प्रोटेक्शन के दायरे से वो बाहर हो जाएगी। तो ये सब जो है इसमें कंसर्न है। अदर क्या कंसर्न है इसमें, it appears to be either postponing और delegating much of the complicated issue by the simply adding as may be prescribed. मतलब एम्बिगुअस वर्ड यूज किया गया है एज मे बी प्रिस्क्राइब्ड, मतलब कि डाटा मतलब, मतलब इसको ये बोला जा सकता है कि डाटा प्रोसेसिंग कौन करेगा, कहाँ इकट्ठा करेगा, एस्टर मार्क लगा दिया और टर्म्स एंड कंडीशन में अप्लाई बोल के ये वाला जो है प्रोविजन डाल दिया गया है। साथ ही साथ जो है अब इसको कंडेंस फॉर्म में लाया गया है। पहला वाला जो ड्राफ्ट बिल था उसमें जो है लगभग नब्बे क्लॉज थे, अब इसमें तीस क्लॉज कर दिया गया है। तो इसको और कॉम्पैक्ट बनाया तो गया है, लेकिन जो है इसमें जो है ऑपरेशनल डिटेल्स न होने की वजह से जो है इसमें भी एम्बिग्यूटी रहेगी। Though the bill does envisage penalties for the non-compliance, there is no provision for permitting data principal to claim monetary compensation for breach of the provision of the law. लेकिन जो डाटा प्रिंसिपल है वो मॉनेटरी कंपनसेशन के लिए क्या करे, इसका जो है प्रावधान इसमें नहीं है। अब कंक्लूजन से पहले देख लेते हैं कि डाटा प्रोटेक्शन का मॉडल क्या है, पूरे विश्व में अभी क्या चल रहा है। तो डाटा प्रोटेक्शन का जो मॉडल है, according to data from the United Nation Conference on Trade and Development, an estimated 137 out of 194 countries have put a place legislation to ensure protection of the data protection. मतलब यूनाइटेड नेशन के एक सौ चौरानवे देशों में से एक सौ सैंतीस देश डाटा प्रोटेक्शन से संबंधित बिल को जो है ड्राफ्ट कर किए हैं, डाटा प्रोटेक्शन और प्राइवेसी से संबंधित। उसमें सबसे मुख्य है यूरोपियन यूनियन का पहला model, European Union model general data protection regulation, जिसको बोलते हैं जी डी पी आर। और ये जो है डाटा प्रोटेक्शन जो मॉडल है वो सबसे महत्वपूर्ण और सबसे स्ट्रिंजेंट बोला जाता है। इस जो है डाटा प्राइवेसी से संबंधित जो बिल, मतलब जो है ड्राफ्ट बिल है यहाँ पे डाटा प्रोटेक्शन का जो यूरोपियन यूनियन का मॉडल है, इसमें किसी भी तरीके का डाटा का जो प्रोसेसिंग है any means by both government and private entities, ये सब भी जो है इस डाटा प्रोटेक्शन के दायरे में आते हैं। और एग्जाम्पशन बहुत लिमिटेड है। एग्जाम्पशन का मतलब जो है डाटा प्रोटेक्शन से अगर आपको मतलब बाहर किसी संस्था को किया गया है तो केवल दो कंडीशन, दो तीन कंडीशन जिसमें नेशनल सिक्योरिटी और डिफेंस जो है आता है, तो उसमें जो है डाटा प्रोटेक्शन का जो मॉडल है, डाटा प्रोटेक्शन का जो बिल है चाहे कानून है वो नहीं लगता है। लेकिन इस सिक्योरिटी और डिफेंस से संबंधित जो भी प्रावधान है वो क्लियर कट डिफाइंड है, क्लियर कट डेफिनेशन है, तो उसकी एक बाउंड्री तय की गई है। दूसरा मॉडल है यूएस का model. The privacy protection is largely defined as a liberty protection. यहाँ पे जो है प्राइवेसी प्रोटेक्शन की जो बात की गई है उसको लिबर्टी प्रोटेक्शन मतलब आज़ादी का जो है एक तरीके से प्रोटेक्शन है। Focus on protection of the individuals personal space from the government. Even up to जो है यहाँ पे गवर्नमेंट से भी जो है उसके डाटा को प्रोटेक्ट करने की बात की गई है। Viewed as being somewhat narrow in focus because it enables collection of personal information as long as the individual is informed of such collection and use. तो, तो इसमें ये बोलना है इसका डाटा का जो है इकट्ठा किया जा सकता है इंडिविजुअल का डाटा, लेकिन विदाउट उसके कंसेंट के नहीं। गवर्नमेंट भी अगर डाटा इकट्ठा करती है तो पब्लिक के कंसेंट के, इंडिविजुअल के कंसेंट के। तीसरा मॉडल है चाइना का मॉडल। इसमें जो है new rights as it seeks to prevent misuse of the personal data, मतलब जो है नया राइट इसमें दिया गया है जिसमें जो है पर्सनल डाटा का मिसयूज ना हो, पहला चीज़। और यहाँ पे किसी भी तरीके से पर्सनल डाटा जो है वो क्रॉस बॉर्डर जो है ट्रांसफ़र ना हो, मतलब चाइना से बाहर व्यक्ति का पर्सनल डाटा ना जाए, इसके लिए स्ट्रिंजेंट प्रावधान किए गए हैं। तो ये हुआ यूरोपियन यूनियन, यूएस और चाइना का मॉडल, और भारत में जो है इसके लिए ड्राफ्ट तैयार किया गया है।
अब कंक्लूजन में ये बोला जा सकता है कि ये उम्मीद की जा सकती है कि several provision of the law will be given teeth and operationalise by the subordinate legislation. मतलब ये जो है एक ताकत देगा, जो प्रोटेक्शन बिल है, डाटा प्रोटेक्शन बिल है, उसको उस बिल के थ्रू इंडिविजुअल को ताकत देगा एक। और दूसरा जो है इसमें सबऑर्डिनेट लेजिस्लेशन, मतलब जो है जो लेजिस्लेशन है उसके नीचे भी कुछ कानून बना करके इसको ऑपरेशनलाइज किया जाएगा और पर्सनल डाटा को ब्रीच होने से बचाया जाएगा। चूँकि ये जो है डाटा प्रोटेक्शन बिल जो है अभी अब ड्राफ्ट स्टेज में है, पब्लिक कंसर्न पब्लिक कमेंट के लिए इसको भेजा गया है, तो जो भी कमेंट्स आते हैं, जो भी कंसर्न्स वगैरह रेज किए जाते हैं, उस कंसर्न को गवर्नमेंट को पब्लिक प्लेटफॉर्म पे शेयर करना चाहिए। जितने भी स्टेक होल्डर्स हैं इसमें इन्वॉल्व, स्टेक होल्डर्स इसमें इन्वॉल्व हैं, उनको उनके प्रति इसको शेयर करना चाहिए। अगला टॉपिक है अपना सिक्योरिटी से संबंधित टेररिज्म एंड मनी लॉन्ड्रिंग। ये टेररिज्म क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या है और ये दोनों के बीच में नेक्सस क्या है। रिसेंट न्यूज़ में क्यों है, कंटेक्स्ट क्या है इस न्यूज़ का कि अभी जो है थर्ड मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुआ, थर्ड मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस हुआ काउंटरिंग फाइनेंसिंग ऑफ टेररिज्म। ये पर्पस था कि जो टेररिज्म के लिए जो फाइनेंस होता है उसको जो है कैसे रोका जाए, किस तरीके से, से काउंटर किया जाए। तो इस जो है मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस का नाम क्या है एक्चुअल में, no money for the terror, N M F T, no money for the terror जो है ये होस्ट किया गया भारत के गृह मंत्रालय के द्वारा न्यू दिल्ली में। भारत के गृह मंत्रालय के द्वारा थर्ड मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस ऑर्गेनाइज किया गया और उसका नाम था no money for the terror. और इस इंस्टीट्यूशन, इस ऑर्गेनाइजेशन की शुरुआत हुई थी 2018 में फ्रेंच के द्वारा, फ्रेंच गवर्नमेंट के द्वारा जो है इस इनिशिएटिव की शुरुआत की गई थी। तो पहला समिट यहीं पे हुआ। दूसरा समिट 2019 में हुआ था ऑस्ट्रेलिया में। तीसरा समिट इंडिया में होना था लेकिन वो हो नहीं पाया था कोविड के चलते। तो अब जो है ये summit no money for the terror जो है इंडिया में हुआ, गृह मंत्रालय के ने इसे को ऑर्गेनाइज किया। तो ये जो है आपको ये फैक्ट्स याद होना चाहिए। अब अगला जो है इसमें पॉइंट है what are terrorism and money laundering, ये दोनों चीज़ें हैं क्या। तो टेररिज्म क्या है कि कोई भी unlawful activity, unlawful use of the force, कोई भी अनलॉफुल अनलॉफुल मतलब जो है कानून के दायरे से बाहर जा करके फोर्स और violence activity against the person और प्रॉपर्टी टू इंटीमेट और कोर्स अ गवर्नमेंट और its citizen to further certain political और सोशल ऑब्जेक्टिव। मतलब पॉलिटिकल सोशल कुछ गेन करने के लिए, ऑब्जेक्टिव गेन करने के लिए वायलेंस अनलॉफुल तरीके से, चाहे फोर्स अनलॉफुल तरीके से यूज करना किसी व्यक्ति विशेष के ऊपर, किसी गवर्नमेंट के सिटीजन के ऊपर, चाहे किसी प्रॉपर्टी के ऊपर डराने धमकाने के लिए जो यूज होता है उसको बोला जाता है टेररिज्म और टेरराइज किया जाता है। मनी लॉन्ड्रिंग क्या है? तो मनी लॉन्ड्रिंग जो है इसको आप अगर इस वे में समझिए कि लॉन्ड्री, दो वर्ड इसको जो है इसको मैं सेपरेट करता हूँ। लॉन्ड्रिंग, लॉन्ड्रिंग का मतलब होता है लॉन्ड्री इन द सेंस धोना। जैसे हम बोलते हैं ना कि लॉन्ड्री में कपड़े धोते हैं, तो जस्ट जो है गंदे कपड़ों को धोया जाता है उसको लॉन्ड्री बोलते हैं। तो money laundering in the sense ये हुआ कि आप ब्लैक मनी को, ब्लैक मनी को धो करके वाइट कर देते हैं। तो ये जो प्रोसेस है मनी लॉन्ड्रिंग की, ये है कि इलीगल मनी को, ब्लैक मनी को वॉश करके धोने की प्रक्रिया जिससे वो वाइट हो जाए, तो उस प्रोसेस को बोलते हैं money laundering. It is a process of making proceeds of criminal activities appear to have been legally obtained. मतलब जो भी क्रिमिनल एक्टिविटी के थ्रू जो गेन हुआ है उसको फिर जो है लीगली लीगल करने की प्रक्रिया है, कोई इलीगल चीज़ को लीगल करने की प्रक्रिया है मनी लॉन्ड्रिंग। मनी लॉन्ड्रिंग के तीन स्टेज हैं। अगर कोई व्यक्ति जो है अगर ब्लैक मनी को वाइट करता है तो वो तीन प्रोसेस में, तीन स्टेज में फॉलो होता है। पहला क्या होता है, प्लेसमेंट। प्लेसमेंट क्या है कि कहीं से जो है आपको जो है डर्टी मनी इकट्ठा हुआ, काला धन इकट्ठा हुआ, अब उसको आपको प्लेसमेंट करना है। प्लेसमेंट इन द सेंस जो है फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है सिस्टम में उसको जैसे भी हो किसी भी तरीके से प्लेस कर देना है। Dirty money integrated into the system, इस तरीके से जो है ये जो है मनी कहीं ना कहीं सिस्टम में आ जाता है। अब सिस्टम में आ जाने के बाद अब इसको टारगेट दूसरा क्या होता है, लेयरिंग का। लेयरिंग इन द सेंस क्या होता है कि अगर आप फाइनेंशियल सिस्टम में कैसे भी उस मनी को डिपॉजिट कर दिए तो आपकी ये कोशिश होती है कि इस मनी का सोर्स जो है वो पता ना चले। तो सोर्स पता ना चले बोल के आदमी इसको क्या करता है, अलग अलग टुकड़ों में बांट देता है। Transfer on the bank account of a company, मतलब एक कंपनी, दो कंपनी, तीन कंपनी, इस तरीके से जो है इधर उधर ट्रांसफ़र करता है, फॉरेन में भेज देता है, ऑफशोर बैंक में भेज देता है, लोन टू एक्स कंपनी को दे देता है, payment by way of false invoice to company, मतलब false invoice, import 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 और एक्सपोर्ट में इधर उधर पैसा कहीं ना कहीं शो करके ज़बरदस्ती का जो है फर्जी बिल वगैरह बना करके चाहे फॉरेन में भेज करके उसको जो है एक तरीके से लेयरिंग कर दी जाती है, ताकि इस एक्चुअल मनी का जो है सोर्स ही नहीं पता चले कि ये पैसा कहाँ से आया। अब एक बैंक से उठा करके दूसरे, तीसरे, चौथे व्यक्ति के नाम से अकाउंट में डिपॉजिट कर दिया जाएगा तो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट जो होती है वो जो है चाहे फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो इसको इंस्पेक्ट करती है वो इस चीज़ को ट्रेस ही नहीं कर पाती है। अब उसके बाद भी जो है जब ये ट्रेस नहीं हो पाती है तो उसके बाद ये जो है सिस्टम में आ जाता है, पैसा इंटीग्रेट हो जाता है। ये इसका थर्ड प्रोसेस है। और जब ये इंटीग्रेटेड हो गया, इंटीग्रेशन हो गया, तो उसके बाद क्या किया जाएगा, इसका purchase of luxury assets, financial investment, commercial industry and investment, ये सब चीज़ें जो है इसमें इन्वॉल्व होने लगती हैं। अब ये जो है ब्लैक वाइट हो गया और इसका जो है लग्जरी गुड वगैरह, प्रॉपर्टी, एसेट्स वगैरह खरीदने में यूज होता है। तो ये रहा हमारा जो टॉपिक, टेररिज्म क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग क्या है, ये हम दोनों समझ ये दो पॉइंट समझ लिए। अब आगे इसका टॉपिक है what is the linkage between terrorism and money laundering, दोनों के बीच में लिंकेज क्या है। तो मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म में लिंकेज है कि ये दोनों क्या है, सिमिलर एक्टिविटी है। Similar activity in the sense कि दोनों जो है अनलॉफुल चीज़ें हैं। इलीगल तरीके से मनी अगर इकट्ठा करा जाएगा तो उसको टेरर फाइनेंसिंग के लिए यूज किया जाएगा। तो एक दूसरे से दोनों जो चीज़ें हैं मिली हुई हैं। साथ ही आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक के डाटा के हिसाब से criminals around the world launder around 2.4 trillion dollar every year, मतलब हर साल जो है दो से चार ट्रिलियन यूएस डॉलर का जो है मनी लॉन्ड्रिंग करते हैं क्रिमिनल्स। ये वर्ल्ड बैंक और इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड का जो है ये आंकड़ा है।
ये दोनों के बीच में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है। सिम्बायोटिक रिलेशनशिप मतलब ये दोनों एक दूसरे के आत्म, दूसरे के ऊपर निर्भर रहने वाली चीज़ें हैं। मतलब अगर मनी लॉन्ड्रिंग होगी तो उसका टेररिज्म में यूज होगा, और टेररिज्म होगा तो वो जो है मनी लॉन्ड्रिंग को प्रमोट करेगा। तो इस तरीके से ये दोनों चीज़ें जो है सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में रहती हैं। क्यों ऐसा रहती हैं? अब जैसे कि अब यहाँ पे देखिए क्या लिंकेज है ये लोगों का। क्रिमिनल एक्टिविटीज़ है तो, तो कोई क्राइम, क्रिमिनल है वो क्या है, प्रोसीड्स ऑफ क्राइम करेगा। अब प्रोसीड्स ऑफ क्राइम के लिए क्या करेगा, वो मनी लॉन्ड्रिंग की प्रक्रिया को फॉलो करेगा, जो प्लेसमेंट, लेयरिंग, इंटीग्रेशन का जो प्रक्रिया था उससे जो डिस्गस्ट जो मनी, मनी जो आएगी, जो सप्लाई होगी मनी की, उसका फिर वो यूज करेगा क्या अनलॉफुल सोर्सेज में, और फिर उसको क्या है टेरर को फंड करेगा, फिर टेरर, टेररिस्ट एक्टिविटी बढ़ेगी, और टेररिस्ट एक्टिविटी बढ़ेगी तो फिर क्रिमिनल की एक्टिविटी बढ़ेगी। तो मतलब ये जो है ये आपस में लिंकेज है। और क्या है इसमें distinction between terrorism and money laundering. Distinction क्या है, मतलब दोनों में अंतर क्या है, टेररिज्म एंड मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह है कुछ तो। The, the origin of fund can also be legitimized in case of terror financing, but not in the case of money laundering. For example, by the member of the terror organization, usually the newcomers are op-, are obtained through abuse of non-profit organization. Actually में टेररिज्म में जो है, अगर जो ओरिजिन ऑफ फंड अगर देखा जाए तो हो सकता है कि वो लीगल हो, हो सकता है कि मैं अगर मेहनत से भी पैसा कमा रहा हूँ लेकिन उसका टेररि-, टेररिस्ट एक्टिविटी में यूज कर सकता है कोई व्यक्ति। लेकिन अगर मनी लॉन्ड्रिंग का केस है तो वो ऑलवेज जो है उसमें जो पैसे का जो सोर्स होगा वो इलीगल ही होगा। और अगला पॉइंट है methods of moving terrorist fund. और टेररिस्ट जो फंड होते हैं उनको मूवमेंट का तरीका क्या क्या है। तो पहला है कि बैंक से ट्रांसफ़र होगा, बैंक के थ्रू होगा। Terrorism financing through banking sector is often small scale and can be difficult to distinguish from the large number of legitimate financial transaction undertaken each year each day. मतलब स्मॉल स्केल पे जो है ये बैंकों के थ्रू पैसा ट्रांजेक्शन होता है, और इतना स्मॉल स्मॉल स्केल पे करते हैं लोग कि जो है लार्ज ट्रांजेक्शन के बहुत सारे लार्ज ट्रांजेक्शन के बीच में ये छुप जाता है, पता भी नहीं चल पाता है। दूसरा क्या है, मनी वैल्यू ट्रांसफ़र सिस्टम। अब मनी वैल्यू ट्रांसफ़र सिस्टम का ये हुआ कि जो भी रिमिटेंस वगैरह आते हैं, रिमिटेंस प्रोवाइडर वगैरह जो होते हैं, फॉरेन से पैसा इकट्ठा करके मिल मतलब अपने रिलेटिव्स वगैरह को, दोस्त को, यार को भेजते हैं रिमिटेंस के माध्यम से, तो वो भी एक जो बड़ा सोर्स हो जाता है primary financial institution through which consumer can engage in cross border fund transfer activity. जो रिमिटेंस वगैरह जो भेजा जाता है तो उसके बीच में जो डीलरशिप होती है, डीलर वगैरह जो पैसा एक जगह से दूसरे जगह पहुंचाने के लिए यूज करते हैं कमीशन वगैरह का, तो वो भी कमीशन जो है वो इलीगल तरीके से होता है और बाद में जो है वो टेरर फाइनेंस, टेरर को फाइनेंस करता है। तीसरा इसमें जो है किस तरीके से होता है, physical transportation of the cash. अब या तो फिजिकल ट्रांसपोर्टेशन आप कैश कीजिए, चाहे इलीगली जो है ये मतलब जो कमोडिटीज़ वगैरह का है उसकी स्मगलिंग करता है आदमी, जैसे गोल्ड की स्मगलिंग, फिर ऑयल है, चारकोल है, डायमंड, गोल्ड, नारकोटिक्स, ये सब की जो स्मगलिंग होती है, फिजिकल ट्रांजेक्शन होता है, वो जो कैश जनरेट करता है वो इकोसिस्टम में आ जाता है और फिर टेरर फंड, टेरर को फाइनेंस करता है। तो ये मतलब जो है फिजिकल ट्रांसपोर्टेशन है। और अब नए मेथड से भी आ गए हैं जिसमें crypto currency, new financial technology में जैसे virtual assets like crypto currencies, wallets, ये सब चीज़ें भी जो आ गई हैं वो भी जो है जो गवर्नमेंट के रेगुलेशन से बाहर हैं, तो टेरर के लिए, टेरर फाइनेंसिंग के लिए यूज होता है उन सब का।
ये भी एक नया माध्यम हो गया है। अब जो है what efforts have been made to counter terror financing, मतलब ऐसे क्या क्या एफर्ट किए गए हैं जिसके चलते टेरर फाइनेंसिंग को रोका जाए, उसको काउंटर किया जा सके। तो इसमें पहला जो है ग्लोबल लेवल पर, तो पहला है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल का resolution 1267, United Nation Security Council का रिजोल्यूशन 1267 और उसका ही अगला रिजोल्यूशन 1373, 1267, उसको याद कर लीजिए 1267 और 1373। ये जो है ये बेडरॉक है किसी भी फाइनेंशियली सैंक्शन के रूप में, regime for terrorist organisation individual. अब देखिए भारत में जो है मसूद अजहर वगैरह जो टेरर फैलाते हैं, जो पीओके वगैरह में, पाकिस्तान से जो आईएसआई वगैरह के द्वारा प्रमोट किए गए मसूद अजहर, इन लोगों को इंडिया जो है इंटरनेशनल टेररिस्ट डिक्लेयर करने के लिए यूनाइटेड नेशन में रिजोल्यूशन लाता है। तो वो रिजोल्यूशन ये आता है United Nation Security Council resolution 1267 और ये 1373। ये जो रिजोल्यूशन है ये भारत सरकार ला, लाना चाहती है यूनाइटेड नेशन में मसूद अजहर और, और भी जो है टेररिस्ट हैं जो इंडिया में टेरर फैलाते हैं, लेकिन किसी न किसी कारण से जैसे चाइना वगैरह के सपोर्ट से ये जो है रिजोल्यूशन जो है वो फेल हो जाता है। लेकिन ये जो रिजोल्यूशन है यूनाइटेड नेशन में एक ये प्रावधान है कि आप किसी ग्लोबल टेररिस्ट को, किसी ऑर्गेनाइजेशन को, इंडिविजुअल को आप टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकते हैं, फिर उस पर अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंध लग जाते हैं। तो ये एक इंस्टीट्यूशन ये हुआ। दूसरा Delhi declaration of counter terrorism committee, ये जो है यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो मतलब जो है एक तरफा इसको मान लिया, यूनिवर्सली मान लिया, अडॉप्ट कर लिया कि countering the use of new and emerging technology for terrorist purpose. मतलब उन्होंने ये मान लिया कि हमको जो है ग्लोबल लेवल पर ये कोशिश करना चाहिए कि जो न्यू टेक्नोलॉजीज़ है और इमर्जिंग टेक्नोलॉजियाँ जो हैं उनका यूटिलाइजेशन जो है टेररिस्ट पर्पज़ के लिए ना हो। तीसरा और सबसे महत्वपूर्ण पूरे ग्लोबल लेवल पर ऑर्गेनाइजेशन है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। ये एक तरीके से जो है मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिस्ट फाइनेंसिंग का वॉचडॉग है। मतलब टेररिस्ट एक्टिविटी के लिए जो है फाइनेंस न मिले और मनी लॉन्ड्रिंग से जो ब्लैक मनी जनरेट होता है और वाइट हो जाता है उसका यूटिलाइजेशन जो है टेरर के लिए, टेररिज्म के लिए न हो, उसको ये वॉचडॉग करता है, उसको मतलब एक तरीके से देखता है और उसे प्रतिबंध लगाता है। उदाहरण के तौर पर देखा जाए तो इसने जो है इस इंस्टीट्यूशन ने पाकिस्तान को जो है ग्रे लिस्ट में डाल दिया था। ग्रे लिस्ट में डाल देने का मतलब जो है ये एक तरीके से जो है सस्पेंस है कि पाकिस्तान जो है ग्लोबल से ग्लोबल लेवल पे जो उसको फंड मिलता है, ग्लोबल इंस्टीट्यूशन जो वर्ल्ड की फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है, वर्ल्ड बैंक चाहे इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड चाहे और एशियन डेवलपमेंट वगैरह बैंक से, तो उसका जो है वो मनी को डाइवर्ट करके टेरर को फाइनेंस करता है, तो उसके उसको जो है ग्रे लिस्ट में डाल दिया जाता है। इवन अप टू उससे स्ट्रिंजेंट पनिशमेंट ये है कि ब्लैक लिस्ट में डाल दिया जाता है। किसके द्वारा? फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स के द्वारा। और ग्रे लिस्ट और ब्लैक लिस्ट में डाल देने के बाद होता क्या है कि उन देशों को, उन इंस्टीट्यूशन को फिर बाद में ग्लोबल लेवल से फंडिंग मिलती ही नहीं है। तो ये जो है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स है इस चीज़ से संबंधित। और ज़्यादातर इसमें एक जो मेंबर है, इसका जो एसोसिएशन है वो ई सी डी से है। वो ई सी डी मतलब ऑर्गेनाइजेशन ऑफ Organisation of Economic Development, Economic and Cooperation Development, ये जो इंस्टीट्यूशन है विश्व के दे-, डेवलप देशों का समूह है और इन्हीं से मिलता है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। हालांकि इंडिया जो है ओ ई सी डी का मेंबर नहीं है, एफ ए टी एफ का मेंबर है। अगला इसमें ब्रांच है the terrorism prevention branch. Terrorism prevention branch T B P, ये क्या है, United Nation Office on Drugs and Crimes, मतलब यूनाइटेड नेशन से एसोसिएटेड ऑफिस है और ये कार्य करता है कि legal aspects of countering the financial of terrorism, मतलब जो ये एक तरीके से लीगल प्रोसेस है कि किस तरीके से जो है फाइनेंशियल, टेररिज्म के फाइनेंस को जो है काउंटर किया जाए, रोका जा सके। और उसी से संबंधित यूनाइटेड नेशन से ही संबंधित ऑफिस है United Nation Office of Counter Terrorism. ये leads and coordinate on an all union UN approach to prevent and counter terrorism and violent extremism. एक तरीके से ये कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी है, यूनाइटेड नेशन के जितने भी ब्रांचेस हैं जो इस फील्ड में काम कर रही हैं उसका ये एक तरीके से कोऑर्डिनेटिंग एजेंसी है जो काउंटर टेररिज्म और वायलेंट एक्सट्रीमिज्म के अगेंस्ट में काम करती है, उसको रोकने के लिए काम करती है। अब इंडिया की ओर से क्या एफर्ट किए जाते हैं टेरर फाइनेंसिंग को रोकने के लिए? तो टेरर फाइनेंसिंग को रोकने के लिए इंडिया में जो है अगर कोई इन्वेस्टिगेशन, इन्वेस्टिगेशन एजेंसी है, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसी, वो है N I A, National Investigating Agency. ये जो है ये फेडरल एजेंसी एक तरीके से केंद्र सरकार के अधीन में आती है और ये जो है भारत सरकार के द्वारा स्टेब्लिश की गई थी टू कम्बैट टेरर इन इंडिया। मतलब जो है टेरर जो भी होता है इंडिया में उसको इन्वेस्टिगेट करने के लिए ये एजेंसी है। और दूसरा पॉइंट है इसमें एक कानून बनाया गया कि unlawful activities prevention act U A P A, ये क्या है anti terror legislation that seeks to designate an individual as a terror. किसी व्यक्ति को अगर टेरर डिक्लेयर करना है, किसी इंस्टीट्यूशन को डिक्लेयर करना है कि वो टेररिस्ट है, तो वो उसके ऊपर अगर कोई धारा लगती है, प्रावधान लगता है, तो वो लगता है कि अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट। हालांकि इस कानून बहुत भारत का ये बहुत ही स्ट्रिंजेंट और टफ कानून है, कहीं कहीं इसके ऊपर विवाद भी होता है कि ये मिसयूज भी होता है इसका। लेकिन अगर टेरर से संबंधित कोई कानून है अगर अभी आज के डेट में इंडिया के प्रावधान, तो ये है यू ए पी ए। तीसरा इसमें इंडिया की ओर से जो एफर्ट किया गया है उसमें किया गया है नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड और इसमें नेट ग्रिड बोलते हैं। ये क्या है, ग्रिड है। ग्रिड इन द सेंस क्या होता है कि ये जैसे ये प्लेटफॉर्म है, अब इस प्लेटफॉर्म पे जितने भी स्टेट हैं, जैसे मान लीजिए यूपी है, बिहार है, उड़ीसा है, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, चाहे जितने भी पूरे इंडिया के स्टेट हैं और ये सेंट्रल गवर्नमेंट है, तो इनका एक तरीके से जो क्राइम रिपोर्ट से संबंधित जो है इन्फॉर्मेशन ये सेंट्रल डाटाबेस के रूप में रहता है। तो it is conceived as enable intelligence sharing, मतलब intelligence sharing to enhance India's counter terror capability. तो ये जो है जैसे सेंट्रल गवर्नमेंट जो है अपने डाटा कुछ स्टेट गवर्नमेंट को रिलीज कर दे, चाहे स्टेट गवर्नमेंट के पास कुछ टेरर से संबंधित डाटा है तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट को रिलीज कर दे। तो ये जो है रिलीज कहाँ करेगा, ये नेशनल इंटेलिजेंस ग्रिड पे, ये ग्रिड पे सब कुछ अपलोड रहेगा और इसमें केंद्र सरकार का पावर थोड़ा सा ज़्यादा है।
इस पर भी विवाद होता है। बहुत स्टेट बोलते हैं कि ये जो है क्राइम वगैरह जो है ये स्टेट गवर्नमेंट का सब्जेक्ट है भारत के संविधान के हिसाब से, लेकिन सेंट्रल गवर्नमेंट इसे कानून बना रही है और हमसे डाटा लेती है, तो ये जो है against the federal structure of India के है, अगेंस्ट है, तो इस पर भी विवाद होता है। और क्या पॉइंट है इसमें, India has proposed a permanent secretariat to coordinate bid to fight terror funding. Bharat ने जो है एक परमानेंट सेक्रेटरीट इस्टेब्लिश करने की भी बात की है, जो कि एक दूसरे सभी संस्थाओं को आपस में कोऑर्डिनेट करे against the fight of terror funding. The overall approach of the beyond border cooperation is basis of countering terror funding in the global level. तो इसका पर्पज़ यही है कि अपने देश के बॉर्डर से दूर अगर हमको कुछ ही टेरर को अगर कर्ब करना है, टेरर फंडिंग को रोकना है, तो एक कोऑर्डिनेशन चाहिए। उसके लिए जो है सेक्रेटरीट टू कोऑर्डिनेट जो है वो इस्टेब्लिश किया जाए, ऐसा भारत का बोलना है। तो ये हुआ इशू, क्या क्या प्रावधान है इंटरनेशनली और भारत में टेरर को कंट्रोल करने के लिए, टेरर फाइनेंस को कंट्रोल करने के लिए। अब अगला पॉइंट क्या है इसमें, what are the prevalent challenge in the countering terror financing. मतलब अभी चैलेंजेस क्या है, अगर टेरर फाइनेंसिंग को काउंटर करना है, रोकना है, तो चैलेंजेस क्या क्या है। सबसे पहला चैलेंज, चैलेंज ये है कि the weakness at the international level. अब इंटरनेशनल लेवल पे ही वीकनेस है, क्यों? क्योंकि जो भी इंस्टीट्यूशन है उनका आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है। अब उदाहरण के तौर पे देखा जाए कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल जो है वो जो है कि रिजोल्यूशन 1267 और जो है 1373, ये रिजोल्यूशन को पास करके जो है किसी व्यक्ति चाहे इंस्टीट्यूशन को जो है टेररिस्ट डिक्लेयर कर सकता है, लेकिन ये रिजोल्यूशन जल्दी पास नहीं हो पाता है। कोई ना कोई देश जैसे चाइना हुआ, वो इंडिया अगर रिजोल्यूशन लाता है तो चाइना उसको पास होने नहीं देता है। यूएसए अगर कोई रिजोल्यूशन लाता है तो उसको रसिया पास होने नहीं देता है। तो इस तरीके से कुछ ना कुछ जो है इसमें रह जाता है। क्यों? क्योंकि इन संस्थाओं का आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है, इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशनों का आपस में कोऑर्डिनेशन नहीं है। पहला रीजन तो यही है कि सभी ग्लोबल लेवल पे कोऑर्डिनेशन की कमी है। दूसरा है inadequate customer identification policy by banks. अब बैंकर्स जो है, अब जो भी इलिसाइट फंड है वो सिस्टम में आता है तो वो बैंक के माध्यम से आता है। अब बैंक उसको ट्रेस नहीं कर पाता है क्योंकि बैंक की जो कस्टमर आइडेंटिफिकेशन जो पॉलिसीज़ है वो पुअर है, वीक है। तीसरा पॉइंट इसमें lack of political will. Global स्तर पे चाहे नेशनल चाहे इंटरनेशनल स्तर पे भी जो है पॉलिटिकल will, political इच्छा शक्ति की भी कमी है। उदाहरण के तौर पे देखा जाए जैसे नेट ग्रिड है इंडिया में, नेट ग्रिड है ये एक डाटाबेस प्लेटफॉर्म है जिसमें इंफॉर्मेशन शेयर करना स्टेट गवर्नमेंट को केंद्र सरकार के साथ क्राइम से संबंधित। लेकिन स्टेट गवर्नमेंट का बोलना ये है कि ये हमारा स्टेट सब्जेक्ट है और ये अगेंस्ट the federal structure के है, लेकिन यहाँ पे भी कोऑर्डिनेशन की कमी दिख रही है, जिसके चलते जो है आपस में सहूल कोऑर्डिनेशन न होने की वजह से जो है इसको कंट्रोल करने में दिक्कत होता है। तो lack of political wills, lack of collaboration, countries fail to enhance mutual legal assistance, information sharing and cooperation with the national sector and those across the border.
ये इंडिया के बाहर beyond beyond of the border जो है लैक ऑफ कोलैबोरेशन है। मतलब इंडिया से बाहर अगर कोई व्यक्ति चला जाता है, भाग जाता है, टेररिस्ट एक्टिविटी फैलाता है, तो एक देश जानते हुए भी कि ये इंडिया के अगेंस्ट में कार्य कर रहा है, चाहे हमारे किसी दूसरे कंट्री के अगेंस्ट में काम कर रहा हो जो कि इलीगल है, तो भी वो कंट्री जो है उसको सपोर्ट करेगी और इन्फॉर्मेशन शेयर नहीं करेगा। साथ साथ अब नया मॉडल के आगे अगला पॉइंट है non cash methods. Non cash cash methods वगैरह, new technology, internet payment, crypto currency, ये सब चीज़ें आ गई हैं जो गवर्नमेंट के रेगुलेशन से ही बाहर हैं, लेकिन धड़ल्ले से चल रही हैं। पूरे ग्लोबल वर्ल्ड में जो है इनका ट्रांजेक्शन हो रहा है, लोग इन्वेस्टमेंट भी करते हैं, पैसा भी लगाते हैं, उन पैसों का जो है कुछ रेगुलेशन नहीं है। किसी कोई भी देखा जाए तो कुछ एक आध दो कंट्रीज़ को छोड़ करके कोई गवर्नमेंट इनको जो है अप्रूव भी नहीं किया है, लेकिन फिर भी ये इनके थ्रू ट्रांजेक्शन अभी एट प्रेजेंट हो रहा है। तो ये भी एक माध्यम है टेरर फाइनेंसिंग के बढ़ावा, टेरर फाइनेंसिंग को बढ़ावा देने के लिए। अब किया क्या जा सकता है टेरर फाइनेंसिंग को रोकने के लिए? What can do to overcome this challenges. अभी जो चैलेंजेस हमने डिस्कशन किया ऊपर, तो इस चैलेंजेस को ओवरकम कैसे किया जा सकता है? तो वही बात है, जो प्रॉब्लम है उसी का उसी को सुधार दे तो आदमी उसका सोल्यूशन निकाल सकता है। एग्जाम के पर्सपेक्टिव से समझिए तो strengthening financial intelligence, financial intelligence को स्ट्रेंथ करना है। Accurate and well linked financial intelligence can reveal the structure of terrorist group and also the activities of terrorist individual. अब इसको जो है दुरुस्त करने से, इंटेलिजेंस सिस्टम को मजबूत करने से जो है एक इंडिविजुअल टेररिस्ट चाहे ऑर्गेनाइजेशन के बारे में भी हम जानकारी कर पता कर सकते हैं, उसको ट्रेस कर सकते हैं। और इसमें जो है private sector should also be incorporated to foil terrorist activity. Private sector को भी इसमें इन्वॉल्व किया जा सकता है। दूसरा पॉइंट जो सबसे महत्वपूर्ण है, इंटरनेशनल कोऑपरेशन। सही बात है, इंटरनेशनल कोऑपरेशन की ज़रूरत है। एक इंस्टीट्यूशन का दूसरे इंस्टीट्यूशन से कोई कोऑपरेशन नहीं है, एक कंट्री का दूसरे का, क्योंकि देखिए टेररिस्ट एक्टिविटी जो है वो एक देश की बात नहीं है, वो सभी देशों के लिए खतरा है, लेकिन ज़्यादातर देश अपने इंटरेस्ट को सर्व करते हैं। तो उस चीज़ से ऊपर उठ करके अगर इंटरनेशनल कोऑपरेशन होता है तो भी जो है इस चीज़ का जो चैलेंजेस है उसको जो है ओवरकम हो सकता है, चाहे सॉल्व कर सकते हैं। तीसरा पॉइंट है इसमें involvement of the financial and banking sector. Banking sector और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का जो है इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, कोलैबोरेशन होना चाहिए, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज होना चाहिए इन सब इंस्टीट्यूशन एजेंसियों के बीच में। सेक्टर एंड अथॉरिटी और, और जो संस्था है, जो अथॉरिटीज है responsible for the legal procedure can increase overall supervision. और इनके ऊपर जो इनके कोऑर्डिनेशन के ऊपर और इनके इंफॉर्मेशन एक्सचेंज के ऊपर जो है जो सबसे ऊपर की संस्था है, गवर्नमेंट संस्था है, उसका जो है ओवरऑल सुपरविजन होना चाहिए। चौथा पॉइंट है इसमें टेक्नोलॉजी अपग्रेडेशन का। ये क्या चीज़ है कि the the evolving threats of money laundering supported by the emerging technology need to be address with equal advance advanced mechanism like big data और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। बिग डाटा और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ये दो टेक्नोलॉजी का यूज करके जो अभी इमर्जिंग टेक्नोलॉजी है, जैसे कि क्रिप्टोज वगैरह है, वर्चुअल करेंसीज है, जिसका यूज यूज जो है टेरर फाइनेंसिंग के लिए होता है, उसको जो है कर्ब किया जा सकता है, कंट्रोल किया जा सकता है। हम अगर अपनी जो है इंटेलिजेंस की टेक्नोलॉजी को अपग्रेड कर सकते हैं, जो कि नई नई टेक्नोलॉजी का यूटिलाइजेशन करना चाहिए। मेकिंग पेनल प्रोविजन प्रोपोर्शनेट, अब प्रोपोर्शनेट का इन सेंस मतलब जैसा जो क्राइम उसके हिसाब से जो है पेनाल्टी का। अभी नहीं कि दस रुपये का क्राइम है तो सौ रुपये पेनाल्टी और सौ रुपये का क्राइम है तो सौ रुपये की पेनाल्टी, तो ये जो है प्रोपोर्शनेट नहीं हुआ, एक तरीके से ये रेट्रो मतलब जो है प्रोपोर्शनेट ना होकर जो है रेट्रोग्रेड हो गया। तो ऐसा है कि दस रुपये का क्राइम तो पचास रुपये अगर पेनाल्टी है तो सौ रुपये का क्राइम तो पाँच सौ रुपये की पेनाल्टी होनी चाहिए। तो ये जो है प्रोपोर्शनेट होनी चाहिए। Adding measure like confiscation of the property in penal provision would increase the deterrence quotient of the punishment for such crime. जो है कन्फिकेशन ऑफ द प्रॉपर्टी मतलब कोई मनी लॉन्ड्रिंग चाहे टेरर फाइनेंसिंग के लिए फाइनेंसिंग के लिए अगर सभी संस्था चाहे व्यक्ति यूज हो कर रहा है तो उसकी प्रॉपर्टी को सीज करना भी एक सॉल्यूशन हो सकता है, ताकि वो जो है इन फ्यूचर जो है इस तरीके की एक्टिविटी से डिटर हो सके, मतलब दूर जा सके, भाग सके, न करे उस एक्टिविटी को। अच्छा, एक पॉइंट इसमें ये भी है, चेकिंग मनी लॉन्ड्रिंग। तो मनी लॉन्ड्रिंग को चेक करने के लिए, कंट्रोल करने के लिए क्या क्या प्रक्रिया हो सकती है, तो इसमें पहला चीज़ है प्रिवेंशन, मतलब शुरू में इसको होने नहीं दिया जाए पहला चीज़ मतलब, और दूसरा डिटेक्शन, तीसरा सप्रेशन ऑफ द क्राइम, मतलब पीडीएस। अगर याद करना हो तो PDS, PDS step wise, public distribution system नहीं है, prevention, detection and suppression of the crime. तो प्रिवेंशन में क्या है, आइडेंटिफी आइडेंटिफाइंग ट्रांजेक्शन ओरिजिनेटर, जो ओरिजिनेटर है जो है ट्रांजेक्शन का, उसको पहले आइडेंटिफाई करना, as well as placing limitation of the certain transaction. तो पहले तो जो ओरिजिनेटर है उस फाइनेंसिंग जो फाइनेंस है उसको जो ओरिजिनेट कर रहा है उसको आइडेंटिफाई करना, वहाँ पे उसको जो है रोक लगाना, और दूसरा जो है ट्रांजेक्शन का लिमिट कर देना कि हाँ इससे ज़्यादा ट्रांजेक्शन नहीं हो सकता है। उससे जो है जो बिग अमाउंट में जो जनरेट हो रहा था ब्लैक मनी, लीगल मनी, वो जो है वो जनरेट नहीं होगा। दूसरा क्या है, detection, intelligence collection and implementation of the specialised investi investigating measures. जो है डिटेक्शन मतलब इंटेलिजेंस जो एजेंसियां हैं, इन्वेस्टिगेटिंग एजेंसियां जो है, इनको जो है इम्प्लीमेंट करने के लिए स्पेशलाइजेशन होना चाहिए ताकि वो इजीली जो है डिटेक्ट कर सके। डिटेक्शन लेवल पे भी जो ये चीज़ें होना चाहिए। तीसरा पॉइंट है इसमें suppression, suppression of associated crimes through enforcement measurement such as freezing and seizing of assets. वही है पेनल प्रोविजन, फ्रीज करना, प्रॉपर्टी सीज कर लेना, ये सब चीज़ें जो है सप्रेस कर देना मतलब उस क्राइम को। तो इस तरीके से जो है तीन स्टेज है इसको कंट्रोल करने का मनी लॉन्ड्रिंग। तो ये जो है ये पूरा जो है एक लंबा टॉपिक था किस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग और टेररिज्म का इंटरलिंक्ड है, टेररिज्म की डेफिनेशन क्या है, मनी लॉन्ड्रिंग की डेफिनेशन क्या है, किस तरीके से सिस्टम में पैसा आता है और वो वाइट हो जाता है, और बाद में जो है ग्लोबल लेवल पे क्या क्या इशूज़ हो रहा है इसमें ये डिस्कशन किए। चलते हैं अब अपने नेक्स्ट टॉपिक में। अगला टॉपिक है इसमें क्राउड मैनेजमेंट से संबंधित जो सिक्योरिटी पोर्शन है उसमें थर्ड टॉपिक है हमारा crowd management. What is crowd management? News में क्यों है कि दो घटनाएं जो है नवंबर महीने में निकल के आई। एक तो सियोल में हुआ घटना साउथ कोरिया में, साउथ कोरिया की जो राजधानी है सियोल, वहाँ पे और गुजरात के, भारत के गुजरात के मोरबी में जो है घटनाएं हुई जिसमें जो है पुल कोलैप्स कर जाने से लोगों की मौत हुई। तो फिर ये न्यूज आया कि क्राउड का मैनेजमेंट कैसे होना चाहिए। सियोल में हुआ क्या कि डेढ़ सौ पब्लिक जो है मर गई, एक त्यौहार है हेलोवीन वहाँ पे, उसको जो है सेलिब्रेट करने के चक्कर में भीड़ ज़्यादा इकट्ठा हो गई और भीड़ को मैनेज नहीं कर पाया गया, उसके चलते ये जो है ट्रेजिडी हुई। सेम उसी टाइप की ट्रेजिडी इंडिया में मोरबी में हुई थी। मोरबी जो है गुजरात में एक इंडस्ट्रियल एरिया है जहाँ जो कि हब है स्मॉल एंड मीडियम इंडस्ट्री, और ख़ास करके जो सिरेमिक्स वगैरह जो बनती हैं, सिरेमिक्स फाइबर वगैरह जो बनते हैं सब, उसकी फैक्ट्री है। और भारत का लगभग सत्तर परसेंट जो सिरेमिक्स है वो केवल इस मोरबी एरिया में बनता है और यहाँ से ये एक्सपोर्ट होता है मिडिल ईस्ट और ईस्ट एशियन कंट्रीज़ में। होता क्या है जब भीड़ इकट्ठा हो जाती है, अब मान लीजिए कि कोई एरिया है उसका इतना ऑक्यूपेंसी होना चाहिए और उससे ज़्यादा अगर हो गया पब्लिक, तो होगा क्या कि जो है उनका जो है पूरा बॉडी जो है सप्रेस हो जाता है, दब जाता है और उसका होता है क्या है रिस्क ऑफ कंप्रेसिव एस्फिक्सिएशन। ये होता क्या है कि सांस लेने में तकलीफ, बॉडी का जो चेस्ट वगैरह है, लंग वगैरह है, दब जाने की वजह से क्लियर कट जो है सांस नहीं ले पाते हैं और जो है दम घुटने से उनकी मौत हो जाती है। तो ये हुआ क्राउड के चलते जो, जो ट्रेजिडी होती है वो मतलब किस वे में जो है डेथ होता है उसका। तो क्राउड मैनेजमेंट मीन्स क्या होता है कि क्राउड मैनेजमेंट का ये मतलब है कि public security practice in which crowds are managed to prevent the outbreak of crowd crush, affray, flights, riots और in which an assembly, protest और डेमोन्स्ट्रेशन is dispersed. मतलब क्राउड मैनेजमेंट जो है वो एक प्रक्रिया है जिसमें कि पब्लिक सिक्योरिटी को मैनेज किया जाता है ताकि जो है क्राउड का क्रश ना हो जाए, फाइट ना, रियोट, चाहे इस टाइप की जो कुछ संबंधित घटनाएं ना हो जाए, अल्टीमेटली जो है पब्लिक का उसमें नुकसान ना हो, पब्लिक प्रॉपर्टी का नुकसान ना हो, तो उसको मैनेज करने की जो प्रक्रिया है उसको क्राउड मैनेजमेंट कहते हैं। और क्राउड का जो मूवमेंट होता है, जैसे क्राउड अगर है किसी फंक्शन के लिए अगर इकट्ठी हुई है क्राउड, तो उसका जो मूवमेंट होता है उसमें दो टाइप का मूवमेंट होता है, कॉम्बिनेशन ऑफ टू मेथड से होता है उसमें। एक तो वॉलेंटियर होता है, एक इनवॉलेंटरी फोर्सेस होता है। वॉलेंटरी इन द सेंस क्या है कि एक तो आप चाह करके हाँ इस पर्टिकुलर इस डायरेक्शन में मुझे जाना है, तो आदमी उस डायरेक्शन में जाता है और भीड़ इकट्ठा होती है। एक तो इनवॉलेंटरी होता है कि मतलब जो है हम चाह के भी नहीं, एक भीड़ का एक डायरेक्शन होता है, हम चाहे चाहे अनचाहे अनजान में ही उस भीड़ का ही हिस्सा बन जाते हैं और उसके डायरेक्शन के हिसाब से मूवमेंट करते हैं। तो ये हुआ क्राउड का मूवमेंट। एक जो है आप एक भीड़ के दिशा में जानबूझकर जाते हैं और दूसरा जो है भीड़ आपको जो है अपनी दिशा में जानबूझकर ढकेल के ले जाता है। तो जो वॉलेंटियर पार्ट है, मतलब जो है आप जानबूझ के जो है इस भीड़ की दिशा में बढ़ते हैं, तब जब जो है क्राउड का, क्राउड की जो डेंसिटी होती है, मतलब जो है क्राउड का घनत्व जो होता है वो अगर ऑप्टिमम लेवल तक है तब आप भीड़ की दिशा में खुद ब खुद आगे बढ़ेंगे। और ये जो है जो ऑप्टिमम लेवल तक जो क्राउड का जो डेंसिटी होता है ये गवर्न होता है social forces, volunteer forces which is physically response to social interaction, जो कि जो है सोशल इंटरेक्शन के रिस्पॉन्सिबल होने की वजह से ये जो है वॉलेंटियर मूवमेंट होता है क्राउड का। इनवॉलेंटरी मूवमेंट तब होता है जब जो है भीड़ का जो डेंसिटी है वो क्राउड का डेंसिटी क्रिटिकल लेवल तक पहुंच जाता है, मतलब जितना ऑक्यूपेंसी होना चाहिए, जितना इसकी क्षमता होनी चाहिए इस स्पेस का, अगर उस क्षमता से अगर अधिक भीड़ इकट्ठा होगी, पब्लिक का गैदरिंग हो गया, तो उसके चल अब जब भीड़ का जो मूवमेंट होगा वो जो है इन वॉलेंटरी फोर्सेस के माध्यम से होगा, जिसमें physical forces that are produced by pushing each other, मतलब एक दूसरे को धक्का दे करके अदर फ्रॉम द बिहाइंड और from the side so on in packed together situation, मतलब साइड से आगे से पीछे से धक्का दे करके है इस सिचुएशन में पैक होने की कोशिश करेगा। तो इस तरीके का जो मूवमेंट है, चाहे फोर्स है, वो इनवॉलेंटरी फोर्सेस के थ्रू होता है। क्राउड का मैनेजमेंट क्यों है जरूरत, importance of the crowd management ये क्यों जरूरत है? तो पहला चीज़ कि क्राउड का सबसे बड़ा नुकसान तो जो है वो जान मान की जो लॉस होता है, मतलब जो है पब्लिक का जो है लॉस है, क्षति है, उसको बचाने के लिए। तो ensure better organisation to avoid confusion among crowds. Crowd का मैनेजमेंट ये होता है कि मान लीजिए पहला चीज़ ये है कि जिस डायरेक्शन में आपको जाना है, जिस पॉइंट पे जाना है, जिस टारगेट पे जाना है, तो उस टारगेट पे पहुंचने के लिए अगर भीड़ का मैनेजमेंट नहीं होगा तो आपको जाना यहाँ है, आप यहाँ पहुँच जाएंगे। तो ये जो है इसके चलते जो है क्राउड का मैनेजमेंट होना चाहिए। Avoid stampede and riot during the mass gathering event. Stampede, stampede के मतलब भगदड़ और लड़ाई झगड़ा जो रियोट्स वगैरह ना हो जाए, मास गैदरिंग ना हो जाए, तो उस चीज़ से बचने के लिए भी क्राउड का मैनेजमेंट जरूरी है। दूसरा पॉइंट ये हुआ। तीसरा, promote safety and security of all attendants at the event, मतलब जो भी वहाँ पे गैदरिंग हुआ है, जितनी भी पब्लिक इकट्ठा हुई है, उनकी सेफ्टी और सिक्योरिटी के लिए जो है क्राउड का मैनेजमेंट जरूरी है। और चौथा और मोस्ट इंपॉर्टेंट जो है प्रोटेक्ट इंफ्रास्ट्रक्चर, मतलब अगर वहाँ पे जो भी मॉन्यूमेंट्स हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर है, ब्रिज है, जो भी है, अगर क्राउड का मैनेजमेंट सही से होगा तो ये जो है इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो सिक्योर रहेगा। अदरवाइज़ अगर ये डैमेज हो जाता है तो जो नुकसान होना चाहिए था वो और भी एग्रीवेट हो जाता है और भी बढ़ जाता है। तो इन चार कारणों से जो है क्राउड का मैनेजमेंट जो है ज़रूरी हो जाता है। और अगर क्राउड का मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं किया गया तो वो जो है क्राउड का मिसमैनेजमेंट एक तरीके से डिजास्टर के रूप में कन्वर्ट हो जाता है। जिस डिजास्टर का मतलब जान मान का नुकसान एक बड़े स्तर पे हो जाता है। तो क्राउड का मिसमैनेजमेंट जो है लीड्स टू अ डिजास्टर। तो अगला पॉइंट है इसमें, what are the causes of disaster associated with the crowd, मतलब क्राउड से जो डिजास्टर एसोसिएटेड है उसके क्या-क्या कारण हो सकते हैं। तो पहला कारण है इसका स्ट्रक्चरल फेलियर। स्ट्रक्चरल फेलियर मतलब अगर भीड़ ज़्यादा इकट्ठा हुई तो जो जिस स्ट्रक्चर के आसपास ये भीड़ इकट्ठा हुई है, जैसे बैरिकेड्स है, पुअर गार्ड रेलिंग है, डिफिकल्ट टेरेन है, एब्सेंस ऑफ इमरजेंसी एग्जिट, ये सब जो है इनका जो है ये स्ट्रक्चरल जो है फेलियर होने के चलते इन सब पे नुकसान होता है। उदाहरण के तौर पे जो है ब्रिज जो कोलैप्स कर गया मोरबी में, वो क्या हुआ, स्ट्रक्चरल फेलियर हो गया। स्ट्रक्चरल फेलियर क्यों हुआ? क्योंकि जो है क्राउड का मैनेजमेंट सही तरीके से नहीं हुआ, जितनी कैपेसिटी थी उससे ज़्यादा लोग वहाँ पे राइड कर गए उस ब्रिज पे, इसके चलते जो है उस स्ट्रक्चर का ही डैमेज हो गया और जो है जो जान माल के नुकसान अगर दो होना था तो वो दो की जगह चार हो गया। दूसरा fire and electricity, such disaster occur due to the non availability of fire extinguisher, unauthorised fire workers, fireworks and enclose places, fire codes violation, short circuit from electrical generator. अब फायर इलेक्ट्रिसिटी से संबंधित जो डिजास्टर हो जाता है उसका कारण क्या होता है कि जो फायर एक्सटिंग्विशर, जो आग बुझाने के लिए जो, जो इंस्ट्रूमेंट चाहिए उस वो अवेलेबल ना हो, और जो फायर वर्कर्स जो होते हैं, जो फायर वर्क्स जो इसको यूज करने वाले हैं वो या तो अनऑथराइज्ड हो, अननोन हो, जानकारी ना हो, और ज़्यादा से ज़्यादा कॉम्पैक्ट और इंक्लोज प्लेस होने की वजह से भी लोग जो है उस फायर अगर से संबंधित जो भी कुछ अगर घटना होती है तो उससे एस्केप नहीं हो पाते, निकल नहीं पाते हैं। फायर कोड का वायलेशन होता है, शॉर्ट सर्किट वगैरह जो हो जाने की वजह से इलेक्ट्रिक जनरेटर में आग लग जाती है। तीसरा पॉइंट है इसमें सिक्योरिटी का। तो under deployment and inadequate briefing of the security personnel on crowd control before deployment, lack of CCTV surveillance of crowd, lack of effective wireless system with police etc lead to disaster. Security in sense यहाँ पे जो पॉइंट दिया हुआ है वो कुल मिला के दिया हुआ है कि लैक ऑफ प्रिपेयर्डनेस, मतलब आप की तैयारी ही, क्राउड को मैनेजमेंट करने की तैयारी ही नहीं है आपके पास, क्योंकि सिक्योरिटी पर्सनल नहीं है जो कि क्राउड को कंट्रोल कर पाए, आपके पास माइक वगैरह नहीं है जो आप जो है भीड़ को मतलब जो है सचेत करने के लिए कुछ ब्रीफ दे पाए, सीसीटीवी कैमरे की कमी है जिसके चलते आपको पता चले कि हाँ भीड़ किस दिशा में बढ़ रही है, और वायरलेस सिस्टम की भी कमी। तो ओवरऑल जो है ये जो है पर्सनल से संबंधित है, व्यक्ति से संबंधित है कि, कि अगर जो है जानकारी होते हुए भी किस तरीके से जो है अगर इंफ्रास्ट्रक्चर आपके पास नहीं है तो आप मैनेज नहीं कर पा रहे हैं। Poor coordination between the stakeholder, stakeholder in sense जो भी उस क्राउड से संबंधित व्यक्ति हैं, जैसे सिक्योरिटी पर्सनल है, जो भी टूर वगैरह के लिए गए हैं पब्लिक वो हैं, और साथ ही साथ जो इंफ्रास्ट्रक्चर से संबंधित, गवर्नेंस से संबंधित, state government, central government, municipality, जो भी स्टेक होल्डर है वो जो भी है इसमें आ जाते हैं। तो इनके बीच में जो है पुअर कोऑर्डिनेशन अगर होगा तो भी जो है ये जो है क्राउड जो है एज ए डिजास्टर, क्राउड का मिसमैनेजमेंट जो है डिजास्टर में कन्वर्ट हो जाता है। जैसे कोई भी सिक्योरिटी पर्सनल है, अगर वो कुछ इंस्ट्रक्शन दे रहा है तो जो वहाँ पे भीड़ इकट्ठा हुई पब्लिक की उसको, उसको फॉलो करना चाहिए, मानना चाहिए। लेकिन अगर वो उस चीज़ को फॉलो कर, नहीं करती है, नहीं मानती है, तो ये जो है ये दोनों के बीच का जो कोऑर्डिनेशन है वो कहीं ना कहीं जो डिस्टर्ब हो जाता है और बाद में जो है यही एक डिजास्टर बन के आ जाता है। और लास्ट पॉइंट है इसमें क्राउड का behaviour. It become difficult to manage crowd behaviour due to the rush during the distribution of the disaster relief supply, last minute change in platform from platform for train arrival departure E T C. अब क्राउड का बिहेवियर भी जो है वो जो है लास्ट आवर जो रश होता है, चाहे कुछ डिजास्टर से संबंधित रिलीफ सप्लाई वगैरह करने के लिए कुछ अगर कोई पर्सन के व्यक्ति अगर आगे बढ़ता है तो उस दिशा में भीड़ भी आगे बढ़ने लगती है और फिर बाद में स्टैम्पेड भगदड़ इस टाइप की समस्या हो जाती है। लास्ट मोमेंट में अगर अगर देखा जाता है बहुत बार कि जैसे अनाउंस किया जाता है ट्रेनों का कि प्लेटफॉर्म नंबर टू पे ट्रेन आएगी और लास्ट मोमेंट में जो है उसको बोल दिया जाता है कि प्लेटफॉर्म नंबर पाँच पे आएगी और within short span of time, मतलब जो है within five minute six minute में जो है पब्लिक को प्लेटफॉर्म नंबर टू से लेकर के फाइव पर जाना है। तो इस सिचुएशन में जो है भीड़ जो है अपना आपा खो बैठती है और फिर एक तरीके से डिजास्टर हो जाता है। तो ये सब चीज़ें हैं जिसमें ये सब पॉइंट था जिसमें जो है एक भीड़ क्राउड का जो मिसमैनेजमेंट जो है वो एक डिजास्टर के रूप में उभर के आता है, निकल के आता है। अब क्राउड को अगर मैनेज करना है तो उसके लिए इंटीग्रेटेड अप्रोच चाहिए। इंटीग्रेटेड अप्रोच का मतलब जो है बहुत सारे इंस्टीट्यूशन स्टेक होल्डर्स जो है इसमें इन्वॉल्व होते हैं, वो सबको मिल करके कार्य करना चाहिए। और दूसरा चीज़ है कि हमको जो है प्री डिफाइंड वे में हमको पता होना चाहिए कि कहीं भीड़ इकट्ठा हो रही है, क्राउड इकट्ठा हो रही है, तो उसका जो है पर्पज़ क्या है। उदाहरण के तौर पे अगर हमको पता है कि टाइप्स ऑफ इवेंट्स क्या है, टाइप्स ऑफ इवेंट्स मतलब अगर रिलीजियस है तो डेफिनेटली जो है उसमें एज जो फैक्टर होगा वो आपको ज़्यादा ज़्यादा एज के पब्लिक मिलेगी, महिलाएँ ज़्यादा मिलेंगी, तो ऐसे में भीड़ का मैनेजमेंट थोड़ा दूसरे टाइप का होगा। लेकिन अगर स्कूल, यूनिवर्सिटी, यूथ फेस्टिवल है तो उसमें जो है यंग पब्लिक मिलेगी, तो उसके भीड़ का मैनेजमेंट जो है कुछ दूसरे टाइप्स का होगा। स्पोर्ट्स इवेंट्स, म्यूजिक है, पॉलिटिकल है, प्रोडक्शन प्रमोशन है, तो इस तरीके के अलग अलग इवेंट्स होते हैं, तो उससे एसोसिएटेड पब्लिक होती है, एज फैक्टर होता है, जेंडर फैक्टर होता है, वेन्यू भी होता है, तो नॉलेज एक्सपीरियंस, ये सब चीज़ों को जो है आदमी भीड़ टाइप्स ऑफ इवेंट के हिसाब से आदमी एक प्लानिंग वाले जो व्यक्ति है वो ये उम्मीद कर सकता है कि किस तरीके की भीड़ इकट्ठा होगी और उस भीड़ का मोटिव्स क्या है, सोशल है कि इंटरटेनमेंट है, पॉलिटिकल है, रिलीजियस है, इकोनॉमिक्स है। तो ये जो है इसका पहले क्या इवेंट है उस और भीड़ का एक्सपेक्टेशन क्या है, मोटिव्स क्या है, और उसके बाद जो है फिर आती है बात क्राउड मैनेजमेंट की। तो अब क्राउड मैनेजमेंट में जो है पहला तो कैपेसिटी, अब रिलीजियंस, अब रिलीजियस इवेंट्स है तो कितना बड़ा इवेंट्स है उसके लिए कैपेसिटी की प्लानिंग, रिस्क असेसमेंट की क्या क्या हो सकता है, किस क्षेत्र में है, क्लाइमेट फैक्टर क्या है इसमें, improved preparedness planning, incidence response. इसके पहले जैसे मान लीजिए अगर घटना घटने से पहले एक अगर इवेंट्स का पता है तो उसके पहले मॉक ड्रिल वगैरह कर ले प्रिपेयर्डनेस का। फिर कैपेसिटी बिल्डिंग, अगर हमको पता चल गया कि हमारी कैपेसिटी इतनी है लेकिन उससे ज़्यादा पब्लिक का इकट्ठा होना है तो उस कैपेसिटी बिल्डिंग का प्लानिंग कर ले, मतलब उसको इनलार्ज करने का, चाहे रूट वगैरह डाइवर्ट करने का। तो ये सब जो है मैनेजमेंट जो है अगर पहले से पता है तो किया जा सकता है। साथ ही साथ venue, location, other stake holders को इन्वॉल्व करके, जैसे local shops, residents in the neighbourhood, NGO, local administration, ये सब चीज़ों का भी मदद लिया जा सकता है। ये इंटीग्रेटेड अप्रोच में हमको अगर क्राउड मैनेजमेंट करना है तो। अब इसका अगला पॉइंट है what are the national disaster management authority NDMA guidelines on the crowd management. अब इस जो है ये जो केंद्रीय संस्था है ये केंद्र सरकार के अंदर में आती है, तो उसने कुछ गाइडलाइंस दिया हुआ है कि किस तरीके से क्राउड को मैनेजमेंट मैनेज किया जा सकता है। तो इनका बोलना है कि सबसे पहले क्राउड मैनेजमेंट का शुरुआत होता है प्लानिंग से।
The detailed understanding on the events, venue, visitors and stakeholders is the first requirement. ये जो है आपको पहले डिटेल्स अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए कि कहीं अगर भीड़ इकट्ठा होने का कुछ रीज़न है तो उस रीज़न को जानना होगा कि वो एक रिलीजियस इवेंट्स है और किस तरीके के पब्लिक आएंगे, किस तरीके से विजिटर्स आएंगे, तो ये <coughs> जानकारी पहले होना चाहिए। दूसरा पॉइंट है इसमें रिस्क एनालिसिस, कि अब इसमें आपको आइडेंटिफाई करना है कि foreseeable hazards like stampede, evaluating the risk associated with them and formulation of the mitigation strategy to ensure safety of the visitors. तो आपको पहले जो है फोरसीएबल जो भी आने वाली जो कुछ घटनाएं हैं फ्यूचर में हो सकती हैं मे बी, तो उसको जो है आपको पहले से एवेल्यूएट करना पड़ेगा, एनालाइज करना पड़ेगा कि किस तरीके की घटनाएं हो सकती हैं, उसके हिसाब से आपको प्लान करना पड़ेगा। तीसरा पॉइंट है इसमें इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान। अब इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान के लिए जो आपको अलर्ट मैकेनिज्म होना चाहिए, अर्ली वार्निंग सिस्टम होना चाहिए, मतलब आपको रूटीनली जो है वार्निंग देते रहना है कि इस तरीके की भीड़ हो सकती है, इस तरह की घटनाएं हो सकती हैं, कृपया अलर्ट रहें। रिसोर्स मोबिलाइजेशन हो सकता है, मीडिया का मैनेजमेंट हो सकता है, इंफॉर्मेशन डिसेमिनेशन मतलब इन्फॉर्मेशन को चारों तरफ फैलाने की व्यवस्था की जाए ताकि जो है अनफोर्सिन इंसिडेंट से बचा जा सके। तो इमरजेंसी रिस्पॉन्स प्लान होना चाहिए आपके पास। सेफ्टी एंड सिक्योरिटी मेजर्स होना चाहिए, जैसे कि भीड़ जो है को छितर बितर किया जा सके, जैसे barricade, barricades, road blocks, fencing, ये सब चीज़ें जो है डिप्लॉय करना चाहिए ताकि मतलब जो है और पेडेस्ट्रियंस जो है पैदल चलने वाले व्यक्ति, हॉस्टाइल ग्रुप्स, व्हीकल्स, ये सब चीज़ों को कंट्रोल करने के लिए जो है आपके पास फुल प्रूफ में टारगेट होना चाहिए। हेल्थ, हाइजीन, मेडिकल डिवाइसेस भी जो है अलग अलग प्लेटफॉर्म पर, अलग अलग कॉर्नर, हुक एंड कॉर्नर पर जो है होना चाहिए, ताकि आपको अगर क्राइसिस क्रिएट होता है तो एटलीस्ट जो है first aid staff, first aid kits वगैरह जो है आपको एट ए पॉइंट जो है आपको मिल जाए। अवेयरनेस वगैरह क्रिएट करने के लिए जो है बीच बीच में जो है उसके चल मतलब कुछ ऐसा मैकेनिज्म होना चाहिए, मैकेनिज्म होना चाहिए जिसको आप डिप्लॉय कर पाएँ। फिर है कि information management and dissemination. Information management and dissemination मतलब इसका जो है प्रसार, इन्फॉर्मेशन को आप मैनेज कीजिए और इन्फॉर्मेशन को प्रसार प्रचार कीजिए, फैलाइए। और उसका माध्यम क्या है? उसका माध्यम है गवर्नेंस, एडमिनिस्ट्रेशन, सिक्योरिटी एजेंसियाँ, एनजीओ, मीडिया, ये सब चीज़ें जो हैं, ये सब स्टेक होल्डर्स हैं इसके, जो कि इन्फॉर्मेशन को मैनेज भी करेंगी और उसको प्रचार प्रसार भी करेंगी। जो है that will ensure that crowd gathering events run smoothly and successfully without any incidents. और ये जो है इंश्योर करेंगे कि किस तरीके से जो है क्राउड की गैदरिंग इवेंट्स जो है उसको प्रॉपरली मैनेज किया जा सके स्मूथली और सक्सेसफुली जो है बिना किसी एक्सीडेंट के। अब इसमें अगला पॉइंट है what can be done to improve crowd management. अब क्राउड मैनेजमेंट को इम्प्रूव करने के लिए क्या किया जा सकता है, तो वही चीज़ें हैं जो इश्यूज हम डिस्कशन किए प्रीवियस मतलब पॉइंट में, और जिसमें हमको कमी लगी उसको जो है यहाँ पे दुरुस्त करना है, उसको जो है इम्प्रूव करना है। जैसे क्या है भाई टेक्नोलॉजी का यूज़ करना, जैसे information technology and communication technology, remote sensing, GIS, GPS, ये सब चीज़ों को अगर हम यूज करते हैं तो will improve the crowd experience and crowd control. तो टेक्नोलॉजी का यूज़ करके हम क्राउड को कंट्रोल किया जा सकता है। फिर जो है जो भी पर्सनल इसमें इन्वॉल्व होंगे उनको जो है ट्रेनिंग देना, training crowd management personnel, providing instruction and normal emergency crowd movement and conducting mock drill in essential to prevent crowd disaster. तो क्राउड डिजास्टर वगैरह से संबंधित जो भी है मॉक ड्रिल वगैरह करना, जो भी व्यक्ति पर्सनल इसमें जो स्टाफ इन्वॉल्व है उनको प्रॉपर ट्रेनिंग देना। रोल ऑफ मीडिया अगला पॉइंट है, रोल ऑफ मीडिया का भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है इसमें, क्योंकि वो जो है मीडिया हाईलाइट करती है, इंटल एंटी सोशल एलिमेंट्स को हाईलाइट करेंगी। सस्पेक्टेड कोई है जो इस तरीके की गतिविधि फैला सकता है जिससे जो है कि क्राउड का मैनेजमेंट ना हो पाए, तो उनको जो है एक तरीके से मीडिया जो है उन, उनके बारे में जो है एक जागरूकता फैला सकती है। और चौथा लास्ट और चौथा पॉइंट है इसमें इंफ्रास्ट्रक्चर का। तो पहले तो हम अगर भीड़ इकट्ठा हो रही है तो जिस इंफ्रास्ट्रक्चर पे ज़्यादा स्ट्रेस आएगा तो उस इंफ्रास्ट्रक्चर की कैपेसिटी जिस वेन्यू पे होने वाला है उसका असेसमेंट होना चाहिए कि हाँ इतनी स्ट्रेंथ तक जो है भीड़ जो है ये सस्टेन कर पाएगा और उससे अधिक जो है भीड़ सस्टेन नहीं कर पाएगा। तो वो हमको पहले से अलर्ट करेगा कि अगर इससे ज़्यादा भीड़ होगी तो हम हो सकता है कि पहले से एडवाइजरी अलर्ट जारी कर दें कि भीड़ ज़्यादा हो रही है और इसके लिए प्रिपेयर्ड हो सकें। अब अगला पॉइंट है इसमें न्यूज इन शॉर्ट्स, मतलब जो है शॉर्ट्स में न्यूज है कुछ जो कि प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, तो आप उसको देख लेते हैं। पहला इसमें है क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर। तो क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर का मतलब ये है कि वैसा इंफ्रा, इंफ्रा, इंफ्रास्ट्रक्चर इंफॉर्मेशन का जो कि क्रिटिकल हो और सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो। तो सेंसस का जो है नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर, इसको जो है क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर की कैटेगरी में डाल दिया गया है। तो ये है क्या है क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो है क्या चीज़? तो ये है भारत सरकार जो है अगर लगता है गवर्नमेंट को कि कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर चाहे इंफॉर्मेशन वो क्रिटिकल है देश की सिक्योरिटी के लिए, जैसे यहाँ पे पॉइंट होगा कि देश की सिक्योरिटी के लिए ज़रूरत है और जिसको जिसके चलते देश का national security, economy, public health और सेफ्टी जो है वायलेट होता है चाहे इम्पेक्ट हो सकता है, तो वैसे इंफ्रास्ट्रक्चर को क्रिटिकल डिक्लेयर करती है गवर्नमेंट। और ये जो है डिक्लेयर करती है वो आती गवर्न होती है government of India under act 70 of the information technology act 2000। फिर से जो है इसको देख लीजिए, section 70 of the IT act 2000, section eight seventy, section 70 of IT 2000 जो है इसके अंतर्गत जो है क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को है डिक्लेयर किया जाता है। अब जो है इसके अंदर क्या क्या आता है, ट्रांसपोर्ट सिस्टम आता है, power energy, power and energy, telecom, strategic public sector, banking, financial services और गवर्नमेंट, ये सब आता है। अब इसमें क्या कर दिया गया है कि एनपीआर नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को भी जो है इसके अंडर में जो है डाल दिया गया है। क्यों? क्योंकि जो है इस डाटाबेस से अगर कुछ भी जो है टेम्परिंग की जाती है चाहे अनऑथराइज एक्सेस किया जाता है तो उसको जो है 10 साल की सज़ा हो सकती है। तो इसमें जो है प्रावधान है 10 साल की सज़ा अगर कोई अनलॉफुली जो है इसको एक्सेस करता है और इसको टेम्पर करता है चाहे इसको कुछ मॉडिफाई करने की कोशिश करता है अनलॉफुली, तो इसको डालने से इस, इस अकाउंट में मतलब इस खाते में डालने से सेक्शन 70 में डाल देने से एनपीआर को क्रिटिकल इंफॉर्मेशन इंफ्रास्ट्रक्चर बन जाता है और उसके साथ ये प्रावधान है। तो इसके क्या क्या मतलब जो है मेजरमेंट करने का मतलब जो है मेजर करने का प्रोसेस क्या है, Measure taken to protect C I critical infrastructure को कैसे प्रोटेक्ट किया जाता है। तो इसके लिए पहला है कि national critical information infrastructure protection centre है। ये जो ये नोडल एजेंसी है जो कि सभी मेजर्स करती है सी आई को प्रोटेक्ट करने के लिए, क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर को प्रोटेक्ट करने के लिए जितने भी मेजर्स होते हैं उसको इम्प्लीमेंट करने की नोडल एजेंसी यही है। इसमें इन्वॉल्व है एजेंसी एक सर्ट इन, जिसको बोला जाता है computer emergency response team. Computer emergency response team जो है ये nodal agency for responding to computer security incidents. तो कंप्यूटर से संबंधित जो है इंसिडेंट्स होते हैं इसको अगर रिस्पॉन्स करना हो, इसके अगेंस्ट में रिस्पॉन्स करना हो तो सर्ट इन है। साथ साथ national cyber security coordination coordinator है to coordinate with the different agency at the national level for cyber security matters. और नेशनल साइबर सिक्योरिटी पॉलिसी 2013 लाया गया था to build a secure and resilience cyber space. तो इस तरीके से इतनी एजेंसियां इन्वॉल्व हैं और इन इन क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर के साथ साथ जो है अब नेशनल पॉपुलेशन रजिस्टर को भी इसमें इंक्लूड कर दिया गया है। अब अगला पॉइंट है इसमें इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव। तो ये क्या है, इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव। इसमें क्या होता है, जो भी अभी जो है रैंसमवेयर से संबंधित जो साइबर अटैक्स हुए हैं उसको उसको उसके अगेंस्ट में रिस्पॉन्स करने के लिए, उससे बचने के लिए जो है in face of enhanced ransomware attack globally CRI has decided to deepen its institutional collaboration. तो उससे बचने के लिए जो एक इंस्टीट्यूशनल कोलैबोरेशन की जरूरत थी, वो इंस्टीट्यूशन जो है ये इंटरनेशनल काउंटर रैंसमवेयर इनिशिएटिव है। ये विश्व के 36 देशों का मेंबर है, कंट्रियों का एक ग्रुपिंग है जिसमें इंडिया भी एक मेंबर है इसका, और इंडिया के साथ साथ यूरोपियन यूनियन इसमें जो है लीड कर रहे हैं to disrupt aims to disrupt ransomware attack, मतलब रैंसमवेयर अटैक को डिस्टर्ब डिस्टर्ब करना और strengthen the international cyber security agenda, और साथ ही साथ जो है इंटरनेशनल साइबर सिक्योरिटी एजेंडा को स्ट्रेंथन देना, मजबूती देना। India along with the Lithuania leads the network of resilience working group of CRI। मतलब इंडिया के साथ साथ लिथुआनिया चाहे यूरोपियन यूनियन के देश जो है इसमें ज़्यादातर इन्वॉल्व है और इंडिया इसका पार्ट है। ये आप देख लीजिए, एक प्रीलिम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब इसमें अगला पॉइंट है ब्लू बगिंग का। तो ब्लू बगिंग इन सेंस आप इसको ये समझिए कि ब्लू मतलब ऐसा नहीं कि वाटर से संबंधित है, ये जो है ब्लूटूथ से संबंधित है कि अगर मोबाइल नेटवर्क डाटा अगर आप ब्लूटूथ ऑन करके रखे हैं तो हो सकता है कि कोई व्यक्ति आसपास का जो हैक करना चाहता है आपका मोबाइल, तो जो है वो आपका ब्लूटूथ के थ्रू जो है ओपन एक्सेस के थ्रू जो है आपका ब्लूटूथ से कनेक्शन जो है इस्टेब्लिश कर पाए कर ले, और कर लेने के बाद जो है ब्रूट फोर्सेस ब्रूट फोर्सेस के थ्रू जो है वो आपके ऑथेंटिकेशन को बाईपास करके जो है आपके कनेक्शन जो इस्टेब्लिश किया ब्लूटूथ के साथ, तो उसके साथ वो आपके कॉल्स को रिकॉर्ड कर सकता है, आपके मैसेजेस वगैरह को पढ़ सकता है, भेज सकता है, और, और भी जो है डाटा वगैरह आपका चोरी कर सकता है, साथ साथ आपके कॉन्टैक्ट्स वगैरह को मॉडिफाई भी कर सकता है। तो इस तरीके से एक तरीके से आपको साइबर सिक्योरिटी को जो है खतरा पहुंचा सकता है ब्लू बगिंग के थ्रू। तो इसका प्रिवेंशन क्या है कि turning off Bluetooth when not in use, updating the device, limited use of public space, WiFi E T C. मतलब ज़्यादातर आप नेटवर्क जो है अपना पर्सनल यूज कीजिए, ब्लूटूथ वगैरह जब रिक्वायरमेंट ना हो, पब्लिक प्लेस पे हो आप, तो उसको ऑफ करके रखिए, तो ब्लू बगिंग से बचा जा सकता है। तो ये है पॉइंट ब्लू बगिंग का। अगला टॉपिक है अपना हाई एनर्जी लेजर सिस्टम। ये क्या है, एक मिसाइल सिस्टम इंडिया जो है डेवलप करना चाह रहा है, जो कि लाइट बेस्ड है, लेजर बेस्ड है। इसका नाम है high energy laser system HELS. और ये जो है डीआरडीओ के हेल्प के साथ, डीआरडीओ के कोलेबोरेशन के साथ एसएफओ जो है टेक्नोलॉजी का यूज़ किया जाएगा। और इसको जो है अलग-अलग तरीके से इसको डिफाइन किया हुआ है। तो आप पर्टिकुलरली ये जानिए कि what is हेल्स क्या है। तो एच ई एल्स जो है हाई एनर्जी लेजर सिस्टम, ये क्या होता है, वेपन्स जो है ये emit enough thermal energy to directly render a target ineffective without using a conventional munition. मतलब जो कन्वेंशनल जो आर्म्स वगैरह थे, हथियार वगैरह थे, बॉम्बिंग जो सिस्टम थी, उसके जो है उससे हट करके जो है ये जो है H E L जो हाई एनर्जी लेजर सिस्टम जो है वो टेक्नोलॉजी है। They could affect target across the domains of the air, ground, sea and space. मतलब किसी भी क्षेत्र में, किसी भी फील्ड में, ज़मीन पे, समुद्र में, चाहे हवा में भी इसका यूज किया जा सकता है। क्या है ये जो है हाई थर्मल एनर्जी जो है रिलीज करती है, डायरेक्टली रेंडर्स है टारगेट्स इनइफेक्टिव। मतलब जो टारगेट को डायरेक्ट जो है वो फिट कर सकता है। हेल्थ क्या है कि ये एक लेज़र है, laser weapon weapons belonging to a direct energy weapons. इसको डायरेक्ट एनर्जी वीपन भी बोला जाता है। एच ई एल एस को क्या बोला जाता है, डायरेक्ट एनर्जी वीपन भी बोला जाता है कि इस कैटेगरी में आती है। और ये डायरेक्ट एनर्जी वीपन ये कि अम्ब्रेला, अम्ब्रेला टर्म्स है। मतलब जो है इस ये ड्यूज के अंदर जो है और भी बहुत सारे जो है वीपन सिस्टम आते हैं, ड्यूज के अंदर भी बहुत सारे वीपन आते हैं। That produce a beam of concentrated electromagnetic energy और एटॉमिक और सब एटॉमिक पार्टिकल्स। और ये जो है इस, इस टेक्नोलॉजी चाहे इस तरीके का जो है ड्यूज चाहे हाई एनर्जी लेजर सिस्टम जो है इंडिया में जो डेवलप किया जा रहा है, उसमें जो है एक तो है directionally unrestricted ray run array, इसको बोला जाएगा दुर्गा टू, ये एक डेवलप किया जा रहा है। और, और भी जो प्रोजेक्ट इसके साथ चल रहे हैं, किलो एम्पियर लीनियर इंजेक्टर काली और प्रोजेक्ट आदित्य और एयर डिफेंस डेजलर्स, ये जो है इंडिया में और ये सब प्रोजेक्ट चल रहा है हाई एनर्जी लेजर का जो वेपन सिस्टम है उसके थ्रू। इसके अलावा जो है Russia, France, Germany, UK, Israel और चाइना के पास जो है इस टाइप का जो है डायरेक्ट एनर्जी वेपन जो है सिस्टम अभी मौजूद है और इस क्लब में इंडिया भी शामिल हो चुका है।
अगला पॉइंट है हमारा submersible platform for acoustic characterization and evaluation. तो सबमर्सिबल का ये मतलब हुआ कि जो पानी में डूबा हुआ हो, ठीक है, और ये एक तरीके से एक प्लेटफॉर्म होगा फॉर एक्वेस्टिक, आवाज़ से संबंधित कैरेक्टराइजेशन एंड एवोल्यूशन, स्पेस इसको बोला जाएगा। तो ये जो है एक state of art testing and evaluating facility है। एक तरीके से ये एक प्लेटफॉर्म है जहाँ पर हम जो है सोनार सिस्टम को, सोनार सिस्टम का मतलब बेहतरीन तरीके से, अच्छे तरीके से यूटिलाइजेशन किया जाएगा। और ये सोनार सिस्टम का जो यूज करेगा इस प्लेटफॉर्म से वो होगा कौन, इंडियन नेवी। तो सोनार सिस्टम क्या होता है कि ये होता है कि sound navigation and ranging, sonar को ये बोला जाता है साउंड नेविगेशन एंड रेंगिंग। इसके थ्रू क्या है कि समुद्री क्षेत्र में उसका डेप्थ, चाहे सी का mapping, exploration, mapping of ocean, ये सब चीज़ किया, मतलब जो है इस चीज़ को एक्सप्लोर किया जाता है। क्यों सोनार का यूज किया जाता है? क्योंकि जो साउंड का जो वेव्स है वो जो है पानी में बहुत दूर तक भी ट्रेवल कर सकता है। अगर रडार की बात की जाए और लाइट वेव्स की बात की जाए तो उसके कंपेयर में साउंड वेव्स का ट्रेवलिंग जो है बहुत दूर तक होता है वाटर में। तो इसलिए जो है वाटर चाहे ओशियन वगैरह का जो है मैपिंग, एक्सप्लोरेशन वगैरह को जानकारी के लिए सोनार सिस्टम का यूज किया जा सकता है। और इस सोनार सिस्टम के लिए ये जो है स्पेस जो है एक तरीके से ये एक प्लेटफॉर्म देता है, स्पेशली डिजाइन सबमर्सिबल प्लेटफॉर्म जो है which can be lower up to the depth of hundred metre, मतलब हंड्रेड मीटर डेप्थ तक, मतलब समुद्र का जो सतह होगा, पानी का सतह होगा, उससे हंड्रेड मीटर नीचे तक भी जो है ये प्लेटफॉर्म रह सकता है, तैर सकता है। उस प्लेटफॉर्म से जो है सोनार के लिए जो भी इंस्ट्रूमेंट वगैरह यूज करना होगा वो किया जा सकता है। तो ये दिया है space will be mainly utilise for evaluating sonar system, allowing for quick deployment and easy recovery of scientific package such as sensor and transducer. मतलब जो है इस सोनार सिस्टम का जो भी एप्लीकेशन होगा उसको ईजी करेगा, ईजी वे में हम उस प्रक्रिया को फुलफिल कर सकते हैं, पूरा कर सकते हैं। अब अगला टॉपिक है हमारा रोहिणी रॉकेट, रोहिणी 200 रॉकेट। ये जो है रोहिणी 200 रॉकेट जो है वो साउंडिंग रॉकेट ऑफ इसरो, मतलब साउंडिंग रॉकेट है जो कि दो सौवां अनइंटरप्टेड, मतलब सक्सेसफुल जो है लगातार दो सौवां सक्सेसफुल इसरो का लॉन्च रॉकेट है जो कि साउंडिंग प्रिंसिपल पे काम करता है। साउंडिंग प्रिंसिपल का यूटिलाइजेशन जो है साइंटिफिक कम्युनिटी करती है। Experiment on the meteorology, astronomy and similar branches of the space physics, मतलब इसमें एक्सपेरिमेंट करने के लिए जो है साउंडिंग रॉकेट का यूटिलाइजेशन किया जाता है। फर्स्ट साउंडिंग रॉकेट जो लॉन्च किया गया था वो अमेरिका के नाइक अपाचे जो थी उन्नीस सौ तिरसठ में लॉन्च किया गया था, ठीक है। और उसके बाद ISRO launch its own version, मतलब इंडिया, ये जो है इंडिया का ही था लेकिन जो है अमेरिकन वर्जन था, लेकिन इसरो ने जो फर्स्ट लॉन्च किया गया था वो रोहिणी 75 था इन 1967। 1967 में जो है रोहिणी 75 इसको लॉन्च किया गया था। ये जो होता है आर एच टू हंड्रेड जो है वो solid motor powered, solid motor powered expandable rocket capable of climbing up to 70 kilometre, मतलब एटमॉस्फेयर में, अपर एटमॉस्फेयर में वो 70 किलोमीटर ऊपर तक जो है ये क्लाइंब कर सकता है। और साथ ही साथ ये जो इस पे जो पेलोड का डिज़ाइन किया गया है उसका डिज़ाइन चाहे उसका यूटिलाइजेशन अपर एटमॉस्फेयर की स्टडी के लिए किया गया है। अब अगला टॉपिक है इसमें एक्सरसाइज इन द न्यूज, मतलब जितने भी हम मिलिट्री एक्सरसाइज करते हैं उस नवंबर महीने में कितने एक्सरसाइज हमने किस किस देशों के साथ चाहे ग्रुप के साथ किया है उसका चर्चा है। तो पहला है इंडो पैसिफिक इंडेवर 2022। तो ये क्या है, it is a maritime partnership. ये इंडो पैसिफिक इंडेवर जो है एक तो मेरीटाइम है, समुद्री जो है एक्सरसाइज है, और इसमें इन्वॉल्व है रॉयल ऑस्ट्रेलियन नेवी और इंडियन नेवी। मतलब ऑस्ट्रेलियन नेवी और इंडियन नेवी ने मिलकर के जो है इंडो पैसिफिक इंडेवर 2022 मेरीटाइम मिलिट्री एक्सरसाइज किया। पहला ये हुआ। दूसरा जो है गरुड़ शक्ति, ये जो है इट इज़ बायलेटरल, मतलब दो देशों के बीच का जो है जॉइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में। तो अगर गरुड़ शक्ति की बात की जाएगी तो वो क्या है, इंडिया और इंडोनेशिया है among the special forces on both side. Special force जो है इसके लिए डिप्लॉय किया गया था इस एक्सरसाइज के लिए इंडिया और इंडोनेशिया का। और note, Garud is the joint air force exercise between India और फ्रांस। अगर केवल गरुड़ की बात की जाएगी, केवल गरुड़ की बात की जाएगी तो वो इंडिया और फ्रांस के बीच का ज्वाइंट एक्सरसाइज है एयर एयरफोर्स के लिए। लेकिन अगर गरुड़ शक्ति की बात की जाएगी तो वो इंडिया और इंडोनेशिया के बीच में बायलेटरल ज्वाइंट ट्रेनिंग एक्सरसाइज है, वो स्पेशल फोर्सेस के द्वारा किया जाता है। तीसरा है इसमें युद्ध अभ्यास ट्वेंटी ट्वेंटी, ट्वेंटी टू, युद्ध अभ्यास 22। तो ये जो है ये एक एनुअल एक्सरसाइज है इंडिया और यूएस के बीच में। युद्ध अभ्यास 22 यह एनुअल एक्सरसाइज है इंडिया और यूएस के बीच में। चौथा है एक्सरसाइज हरिमाऊ शक्ति, ये जो है एनुअल ट्रेनिंग इवेंट्स है किसमें, इंडिया और मलेशियन आर्मी के बीच में। इंडिया और मलेशियन आर्मी के बीच में जो है मिलिट्री एक्सरसाइज हरिमाऊ शक्ति, हरिमाऊ शक्ति इंडियन और मले, मलेशियन आर्मी के बीच का मिलिट्री एक्सरसाइज है। तो इस तरीके से जो है सिक्योरिटी पोर्शन जो है VISION IAS का नवंबर 2022 का मैंने कंप्लीट किया।